Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम जनवरी सेकंड वीक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs एक साथ कवर करेंगे। जो भी एस्पिरेंट्स हमारे Daily current Affairs नहीं देख पाते हैं वो इस वीडियो के through weekly current affairs cover कर सकते हैं। साथ ही जो एस्पिरेंट्स हमारे Daily current Affairs देखते हैं वो इस वीडियो के थ्रू अपने Current Affairs रिवाइज कर सकते हैं। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने स्किल्ड वर्कर्स पार्टिसिपेशन यानी कुशल श्रमिकों की भागीदारी पर भारत और किस देश के बीच समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? आपके सामने ऑप्शंस हैं और सही उत्तर है जापान। साथ ही आप ये भी नोट कीजिएगा कि हाल ही में स्टील इंडस्ट्रीज में सहयोग के लिए इंडिया और जापान ने डील साइन की है। साथ ही संवाद कॉन्फ्रेंस जो कि इंडिया और जापान से संबंधित है, इसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में संबोधित किया है। अब जो हमारा क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं तो इस पैक्ट के तहत स्किल्ड इंडियन वर्कर्स जापान के कुछ निश्चित 14 लोकेशन पर भेजे जाएंगे। इससे पहले इन्हें जापानीज लैंग्वेज टेस्ट के साथ साथ रिक्वायर्ड स्किल भी हासिल करने होंगे। जापान के प्राइम मिनिस्टर हैं योशिहाइड सुगा। यहाँ की कैपिटल है टोक्यो और करेंसी है जापानीज येन। यहाँ के एम्परर हैं नरुहिटो। यहाँ के एरा है रीवा और यहाँ का लेजिस्लेचर जाना जाता है नेशनल डाइट के नाम से। जापान में पांच मेन आइलैंड्स हैं, Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu and Okinawa. अगर आप पीसीएस लेवल की तैयारी कर रहे हैं तो नॉर्थ से साउथ इन आइलैंड को अरेंज करने के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये नॉर्थ से साउथ में ही लिखे हुए हैं। साथ ही आप ये भी याद रखना कि जापान में एक स्पेशल तरह का डांस ड्रामा होता है जिसे बोलते हैं काबुकी, और यहाँ पर एक स्पेशल तरह की फ्लावर अरेंजमेंट भी एक आर्ट होती है जिसे बोलते हैं इकेबाना ये। और साथ ही जापान में एक पेपर फोल्डिंग की स्पेशल आर्ट होती है जिसे बोलते हैं ओरिगामी। तो जो ये ओरिगामी और इकेबाना है ये एसएससी और रेलवेज में कई बार पूछे जा चुके हैं, तो इनको आप नोट जरूर कर लेना। साथ ही वर्ल्ड की मोस्ट पॉपुलस मेट्रोपॉलिटन एरिया ये ग्रेट टोक्यो एरिया है और एशिया में सबसे पहले जो समर ओलंपिक्स हुए थे वो जापान में हुए थे 1964 में। साथ ही टोक्यो ओलंपिक्स 2020 जो कि इस जो कि लास्ट ईयर होने थे, तो अब ये इस साल यानी 2021 में होंगे 23 जुलाई से 8 अगस्त के बीच में। आगे बढ़ते हैं, 26 जनवरी 2021 को किस राज्य में 10,000 सरकारी कार्यालयों को हरित घोषित किया जाएगा? तो इसका सही आंसर है केरल, और केरल के सीएम है पिनराई विजयन। ग्रीन ऑफिस यानी हरित कार्यालय से मतलब है कि ये सभी प्लास्टिक बैन और वेस्ट मैनेजमेंट नियमों का पालन करेंगे। केरल के बारे में अगर और जानकारी लें तो केरल के गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। यहाँ की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम। मलयालम यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है। ग्रेट हॉर्नबिल ये केरल और अरुणाचल प्रदेश इन दोनों की स्टेट बर्ड है। यहाँ के अगर फेमस प्लेसेस की बात करें तो Shri Padmanabha Swamy temple, Sabarimala temple, Sivagiri temple, Anamudi mountain, Periyar national park and tiger reserve यहाँ के काफी फेमस हैं, एग्जाम में आपके पूछा जाता है। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि कुट्टनाड यहाँ पर एक जगह है, ये अपने चावल के खेतों के लिए जाना जाता है। इंडिया में सबसे लोवेस्ट एल्टीट्यूड यहीं पर है और यहाँ की फार्मिंग को जो फाओ है, यहाँ की फार्मिंग को जो फाओ है, फाओ का मतलब फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इसने globally important agriculture heritage system इसके रूप में इसे मान्यता दी हुई है। केरल से जुड़े Current Affairs की बात करें तो केरल में हाल ही में first solar powered miniature train launch की गई। देखिए मिनिएचर का मतलब होता है कोई भी वस्तु है उसका छोटा रूप, तो जो एक्चुअल ट्रेन होती है वे काफ़ी लेंथी होती है, तो यहाँ पर मिनिएचर ट्रेन लॉन्च की गई है यानी उसका छोटा रूप। ये ट्रेन काफ़ी छोटी है और सोलर पावर से चलती है। साथ ही केरल ने हाल ही में बर्ड फ्लू को स्टेट डिजास्टर के रूप में चयनित किया है, इसको डिक्लेयर किया है। साथ ही United Nation Women and Kerala government मिलकर इंडिया का फर्स्ट जेंडर डेटा हब बनाएंगी। निम्नलिखित में से किसने एडीनेमिक्स सॉल्यूशंस लिमिटेड EDSL और इसके चार पूर्व निदेशकों पर कुल 1.8 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? ऑप्शंस आपके सामने है। करेक्ट आंसर है सेबी। सेबी यानी securities and exchange board of India, इसे हिंदी में बोलते हैं भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। सेबी की अगर बात करें तो सबसे पहले इसकी स्टेब्लिशमेंट 1988 में हुई थी, लेकिन सेबी एक्ट 1992 के थ्रू इसको ऑटोनोमस बॉडी बना दिया गया 12 अप्रैल उन्नीस सौ बयानवे को। ये भारत में सिक्योरिटीज एंड कमोडिटी मार्केट की रेगुलेटर है। इसका हेडक्वार्टर्स है मुंबई में और इसके चेयरमैन है अजय त्यागी। साथ ही आप ये भी याद रखना कि सेबी ने हाल ही में मुकेश अंबानी पर 15 करोड़ रुपए का और रिलायंस इंडस्ट्रीज पर 25 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। आगे बढ़ते हैं। एशिया के सबसे अमीर आदमी झोंग शुनशुन किस पानी की बोतल कंपनी के संस्थापक हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, तो करेक्ट आंसर होगा नोंगफू स्प्रिंग। देखिए ये हाल ही में न्यूज में रहे हैं। सबसे पहले तो इसलिए न्यूज में रहे क्योंकि ये एशिया के रिचेस्ट पर्सन बन गए हैं। इन्होंने मुकेश अंबानी को डीथ्रोन कर दिया है, उनको रिप्लेस कर दिया है। और हाल ही में ये न्यूज में इसलिए हैं क्योंकि अब ये सिक्स्थ पोजीशन पर पहुंच गए हैं और इन्होंने वारेन बफेट को रिप्लेस कर दिया है। साथ ही ये भी याद रखना कि मुकेश अंबानी अब ट्वेल्थ रिचेस्ट पर्सन है in the world as per Bloomberg billionaires index. Sanjay Kapoor को किस खेल महासंघ के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो इन्हें चुना गया है ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के अध्यक्ष के रूप में। साथ ही भरत सिंह चौहान इनको सेक्रेटरी पद पर रिटेन रखा गया है और इसका हेडक्वार्टर्स है ऑल इंडिया चेस फेडरेशन का हेडक्वार्टर्स है चेन्नई में। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना सॉफ्टबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया इसकी फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट बनी है नीतल नारंग। ये हाल ही का Current Affairs है। संयुक्त राष्ट्र बाल कोष के अनुसार नव वर्ष यानी नए साल के दिन पैदा होने वाले बच्चों की सबसे अधिक संख्या लगभग साठ हजार किस देश ने दर्ज की? तो ये दर्ज की है इंडिया ने और ऐसा कहा है यूनिसेफ ने। यूनिसेफ मतलब यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड। इसका हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क इन यूएस में है और इसकी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं हेनरिटा एच फोर।
साथ ही अगर बात करें तो पूरे वर्ल्ड में नए साल के दिन तीन लाख इकहत्तर हजार पाँच सौ चार बेबीज बॉर्न हुए और इनमें जो सबसे टॉप पर रहे हैं कंट्रीज इंडिया, फिर चाइना, फिर नाइजीरिया, फिर पाकिस्तान, फिर इंडोनेशिया, इस तरह से लिस्ट है। और आप ये भी याद रखना कि यूनिसेफ की स्थापना 11 दिसंबर 1946 को हुई थी और सन 2021 में ये अपनी सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी मना रहा है। रीइमेजिन कैंपेन ये यूनिसेफ द्वारा शुरू किया गया है, जिसका मकसद है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से रिलेटेड जो भी राहत पहुंचाई जा सके वो पहुंचाई जाए। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि यूनिसेफ ने हाल ही में आयुष्मान खुराना, जो कि इंडियन एक्टर हैं, इनको अपने चाइल्ड राइट्स एडवोकेसी प्रोग्राम के लिए नियुक्त किया है। भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में केंद्रीकृत भुगतान प्रणालियों में 50 करोड़ रुपए से अधिक के लेन देन के लिए कानूनी इकाई पहचानकर्ता यानी लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर, जिसे एल ई आई कहते हैं, इसकी शुरुआत की है। तो एल ई आई में कितने अंक होते हैं? देखिए क्वेश्चन समझ लेते हैं। आपको मालूम होगा कि जो, जो बड़ी पेमेंट्स होती हैं वो आर टी जी एस या फिर नेफ्ट के थ्रू होती हैं। तो अब अगर 50 करोड़ रुपए से ज़्यादा की अगर धनराशि की ट्रांजैक्शन हो रही है तो उसके लिए जो भी ट्रांजैक्शन करना है, कर रहा है व्यक्ति या फिर कोई पार्टी, उसके पास एल ई आई नंबर होना चाहिए, यानी लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर ये होना चाहिए। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि इसमें कितने अंक होते हैं, तो इसमें होते हैं फ्रेंड्स 20 अंक। देखिए जो एल ई आई नंबर है इसकी मदद से वर्ल्ड वाइड फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व पार्टीज की पहचान और अच्छे से हो जाती है, फाइनेंशियल डेटा सिस्टम की क्वालिटी और एक्यूरेसी भी बढ़ जाती है। तो आरबीआई ने भारत में legal entity identifier India limited, जो कि clearing corporation of India limited की एक सब्सिडरी कंपनी है, इसको ये जिम्मा दिया है कि आप एल ई आई ये नंबर आप डिस्ट्रीब्यूट करेंगे और ये फ्रेंड्स 1 अप्रैल 2021 से लागू होगा। विश्व बैंक की वैश्विक आर्थिक संभावनाओं की रिपोर्ट के अनुसार यानी ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स रिपोर्ट के अनुसार भारत की अर्थव्यवस्था के वित्त वर्ष 2020-21 में कितने प्रतिशत की गिरावट आने का अनुमान है? तो यह है 9.6% की गिरावट आने का अनुमान है, ऐसा कहा है वर्ल्ड बैंक की ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स रिपोर्ट ने। देखिए जबकि अगले वित्त वर्ष यानी 2021-22 में भारतीय अर्थव्यवस्था में 5.4% वृद्धि का अनुमान है और साउथ एशिया की जो 2021 में जो ग्रो करेगा वो 3.3% से ग्रो करेगा। साथ ही फ्रेंड्स एक क्वेश्चन यहाँ पर यह भी बन जाता है कि ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स रिपोर्ट ये किसके द्वारा जारी की जाती है? तो ये जारी की जाती है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। Tribal cooperative marketing development federation of India यानी ट्राइफेड किस राज्य में 5 ट्राइफेड पार्क स्थापित करेगा? 5 ट्राईफूड पार्क स्थापित करेगा तो ये करेगा मध्य प्रदेश में।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसके लिए ट्राइफेड और अखिल भारतीय वनवासी कल्याण केंद्र, इन दोनों ने एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसके तहत मध्य प्रदेश के पांच डिस्ट्रिक्ट में ट्राईफूड पार्क स्थापित किए जाएंगे। ट्राइफेड की बात करें तो अगस्त उन्नीस सौ सतासी में इसकी स्थापना की गई थी और ये मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंतर्गत कार्य करता है। किसान जो भी अपना एग्रीकल्चर प्रोड्यूस करते हैं या फिर उनको खेती से जुड़ी जो शिक्षा दी जाती है उसका जिम्मा ट्राइफेड के, ट्राइफेड को दिया गया है। साथ ही ये भी याद रखना कि अर्जुन मुंडा जो कि ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर हैं, इन्होंने ट्राईफूड प्रोजेक्ट ये हाल ही में लॉन्च किया गया है, लॉन्च किया है महाराष्ट्र के रायगढ़ में और छत्तीसगढ़ के जगदलपुर में। साथ ही इन्होंने दो minor forest produce tertiary processing units इनको भी लॉन्च किया है। International film festival of India जो कि गोवा में होगा, इसका इक्यानवे संस्करण के लिए अंतर्राष्ट्रीय जूरी के अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? तो फ्रेंड्स देखिए इक्यावनवां संस्करण होगा international film festival of India का, ये गोवा में होगा। तो इसमें जो जूरी होंगी, जो जज होंगे, तो उनमें अध्यक्ष कौन रहेंगे? तो उनमें अध्यक्ष रहेंगे पैब्लो सेसर जो कि अर्जेंटीना के एक फिल्म निर्माता हैं। साथ ही इसमें और भी पांच, साथ ही इनके साथ चार लोग और रहेंगे, यानी टोटल फाइव पर्सन्स की ये जूरी है। तो आप जो नीचे बी सी डी ऑप्शन देख रहे हैं ये भी इनमें शामिल है और इनमें इंडिया के प्रियदर्शन जो कि फिल्म निर्माता हैं ये भी इसमें शामिल हैं। साथ ही इनमें पांचवें जो व्यक्ति हैं वे हैं प्रसन्ना विंथनज, ये श्रीलंका के हैं, तो ये भी इनमें शामिल है। ये पूरी पांचों की टीम है। अमेजॉन के सीईओ जेफ बेजोस को पछाड़ कौन विश्व का सबसे अमीर व्यक्ति बना? तो ये बने हैं एलन मस्क। तो ऐसा बताया है ब्लूमबर्ग ने। देखिए एलन मस्क को आप इस सदी के महानायक के रूप में कह सकते हैं। देखिए अब आप ये देखिए, एक तो स्पेस एक्स इसके ये फाउंडर एंड सीईओ हैं, साथ ही टेस्ला इसके ये सीईओ हैं, और इन्होंने बोरिंग कंपनी जो कि टनल वगैरह की खुदाई करती है इसके भी ये फाउंडर रह चुके हैं। पेपल के ये को फाउंडर हैं, न्यूरालिंक इसके को फाउंडर हैं, ओपन एआई इसके फाउंडर हैं, जिप टू इसके ये फाउंडर हैं, और ये जो आपका सोलर सिटी है इस कंपनी के भी ये चेयरमैन हैं। तो देखिए कितना बड़ा एम्पायर इन्होंने खुद से खड़ा किया है। तो सदी के महानायक आप इनको कह सकते हैं। और अब ये अमेजोन के जेफ बेजोस को पछाड़कर पहले नंबर पर आ गए हैं। हालांकि ये ऊपर नीचे चलते रहते हैं, अब कुछ दिन बाद ऐसा भी होगा कि जेफ बेजोस, जेफ बेजोस जो है आगे निकल जाएंगे। किस शिपयार्ड ने भारतीय नौसेना को लैंडिंग क्राफ्ट यूटिलिटी एमके चतुर्थ श्रेणी पोत I N L C U L fifty eight वितरित किया है? तो ये किया है Garden Reach Ship Builders and Engineers Kolkata ने। निम्नलिखित में से किस बैंक ने बचत बैंक खातों के लिए वीडियो के वाई सी खाता खोलने की सुविधा शुरू की है? ऑप्शंस आपके सामने है। करेक्ट आंसर है आईडीबीआई बैंक ने, जिसका हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और इसके चेयरमैन हैं मिस्टर एम आर कुमार और इसके एमडी एंड सीईओ हैं मिस्टर राकेश शर्मा।
गैरी मॉसडन, जिनकी हाल ही में मृत्यु हुई, किस फुटबॉल क्लब के एंथम सिंगर थे? तो ये रहे फ्रेंड्स लिवरपूल एफसी के, और इनकी हाल ही में मृत्यु हो गई है। और फ्रेंड्स इनका एक बैंड भी था, गैरी एंड पेसमेकर्स। किस भारतीय अंतरिक्ष यान ने कलाम फाइव नामक अपने पहले solid rocket propulsion stage demonstration का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो ये किया है Skyroot aerospace space private limited ने, जो कि हैदराबाद में स्थित है। तो देखिए आपको ये बता दें कि जो स्काई रूट है, स्काई रूट एरोस्पेस जो है, ये इंडिया की पहली प्राइवेटली डिजाइंड और डेवलप्ड और टेस्टेड रॉकेट लॉन्च करेगा 2021 में। तो इसी का जो एक इन्होंने एक डेमोन्स्ट्रेटर की तरह एक लॉन्च किया है, तो इसका नाम है कलाम फाइव। तो ये जो है एक rocket solid rocket propulsion stage demonstrator है, इसका नाम है कलाम फाइव। ये इसके लिए लॉन्च किया है जो कि ये 2021 में विक्रम वन इसको लॉन्च करने वाले हैं। ये पहला प्राइवेटली डिजाइंड रॉकेट होगा। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि पिक्सेल जो कि एक स्पेस स्टार्टअप है, ये भी एक स्पेस स्टार्टअप है, तो इसने हाल ही में एन एस I L यानी न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड इसके साथ मिलकर ये इंडिया की first private remote sensing satellite इसको लॉन्च करेगा। तो ये जो लॉन्च है ये 2022 से 2023 के बीच में कभी भी लॉन्च कर सकते हैं। तो ये भी, ये दोनों इंपॉर्टेंट स्पेस से जुड़े हैं, तो दोनों Current Affairs स्पेस से रिलेटेड हैं, तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको नोट डाउन जरूर कर लेना। सिहानुक विले बंदरगाह किस देश में स्थित है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा कंबोडिया। ये पोर्ट इसलिए चर्चा में है क्योंकि मिशन सागर थ्री के तहत इंडियन नेवी शिप यानी आईएनएस किल्टन कंबोडिया के इस पोर्ट से वापस रवाना हो गई है और इस शिप के द्वारा राहत सामग्री कंबोडिया में पहुंचाई गई है। मिशन सागर के तहत भारत मित्र विदेशी देशों को इस पेंडेमिक के समय में राहत सामग्री पहुंचा रहा है। सागर का अर्थ है securities and growth for all in the region. Mission Sagar का जो कंसेप्ट है ये साल 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लाया गया था। इससे पहले आईएनएस किल्टन वियतनाम में भी राहत सामग्री पहुंचा चुकी है। अगर हम इसकी बात करें, कंबोडिया की बात करें, तो इसकी कैपिटल है फ्नोम पेन और यहाँ की करेंसी है कंबोडियन रियल। सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस में मुख्य अतिथि कौन है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर है ऑप्शन डी, चंद्रिका प्रसाद संतोखी, जो कि सूरीनाम के प्रेसिडेंट हैं, राष्ट्रपति हैं। बाकी ऑप्शंस भी देख लेते हैं। के पी शर्मा ओली, ये नेपाल के प्राइम मिनिस्टर हैं। प्रविंद जुगनाथ, ये मॉरिशस के प्राइम मिनिस्टर हैं। इब्राहिम मोहम्मद सोली, ये मालदीव्स के प्रेसिडेंट हैं। तो देखिए जो सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस है इसका जो उद्घाटन किया है ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया है और इसका थीम रहा है कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा, जा सकता है कि सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस का थीम क्या रहा है, तो आंसर होगा कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत। ये जो दिवस है ये हर दो साल में एक बार मनाया जाता है।
और सबसे पहले ये जो है 2003 में बनाया गया था। और ये याद रखना कि ये इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी, जिन्हें कि सबसे बड़ा प्रवासी माना जाता है भारत का, ये साउथ अफ्रीका से भारत में वापस आए थे। तो ये है इसका थीम, आत्मनिर्भर भारत में योगदान। युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए किस राज्य ने लॉन्च पैड योजना शुरू की है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा मध्य प्रदेश। जो इमेज आप देख रहे हैं यह है मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान। इस स्कीम के अंतर्गत 18 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुके 6 से 8 युवाओं के समूह को coffee shop, stationery, photocopy, computer typing इस तरह के कार्य शुरू करने के लिए स्थान उपलब्ध कराया जाएगा। अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ के सीएम है शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल जो कि एडिशनल चार्ज यहाँ पर निभा रही हैं, ये उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं और मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। अगर एरिया वाइज बात करें तो राजस्थान के बाद मध्य प्रदेश दूसरे नंबर का लार्जेस्ट इंडियन स्टेट है। यहाँ पर बैंक नोट प्रेस जो कि देवास में है, ये मध्य प्रदेश में है। साथ ही फ्रेंड्स ये याद रखना कि नेपा नगर, ये कई बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, खास करके रेलवे रेलवे एग्जाम्स में, कि नेपा नगर जो है ये किस लिए फेमस है। तो यहाँ पर जो है न्यूज़ प्रिंट पेपर मिल्स हैं, इसके लिए ये फेमस है। साथ ही Bhagoria tribal festival, Tansen music festival जो कि ग्वालियर में मनाया जाता है, कालिदास समारोह जो कि उज्जैन में मनाया जाता है, Narmada festival, Kanha national park, Kuno national park, Bandhavgarh national park, Dhuandhar fall, Maheshwar, Omkareshwar, Ujjain, Chitrakoot और अमरकंटक, ये सभी काफी फेमस प्लेसेस हैं जो मध्य प्रदेश में हैं। साथ ही Khajuraho temples, Udayagiri caves, Bhimbetka rock shelters और पचमढ़ी हिल स्टेशन, ये भी मध्य प्रदेश में ही हैं। मध्य प्रदेश से जुड़े Current Affairs की बात करें तो लोकल ट्रेडिशनल आर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने हाल ही में एक जिला एक शिल्प इस कैंपेन को शुरुआत की है। साथ ही मध्य प्रदेश ने टॉप पेरेंट ऐप इसको भी लॉन्च किया है स्टूडेंट्स के लिए। साथ ही मध्य प्रदेश गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने हाल ही में धर्म स्वतंत्र रिलीजियस फ्रीडम बिल इसको भी अप्रूव किया है। साथ ही मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने एक मास्क अनेक जिंदगी कैंपेन भी लॉन्च किया है। और मध्य प्रदेश ने रोजगार सेतु स्कीम भी लॉन्च की है स्किल्ड वर्कर्स के लिए। साथ ही आपको पता होगा कि मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है, लेकिन अब आप इसको लेपर्ड स्टेट ऑफ इंडिया भी कह सकते हैं, क्योंकि जो हाल ही में सरकार द्वारा लेपर्ड सेंसस के जो आंकड़े जारी किए गए हैं तो उसमें टोटल लेपर्ड जो है भारत में यह है बारह हज़ार आठ सौ बावन। पिछले चार सालों में सिक्सटी परसेंट की वृद्धि लेपर्ड की संख्या में हुई है। और अगर स्टेट्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा लेपर्ड है मध्य प्रदेश में तीन हज़ार चार सौ इक्कीस, इसके बाद है कर्नाटक में और तीसरे नंबर पर है महाराष्ट्र में। साथ ही मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने गंदगी भारत छोड़ो इस कैंपेन को भी लॉन्च किया है। और ये भी याद रखना कि इंडिया का पहला टाइगर रिजर्व बना है बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व, जहां पर कि hot air balloon safari launch की गई है।
साथ ही अगर हम यहाँ के और टाइगर रिजर्व की बात करें तो Kanha tiger reserve, Pench tiger reserve, Panna tiger reserve, Satpura tiger reserve और संजय टाइगर रिजर्व, ये सभी मध्य प्रदेश में है। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए। किस देश की संसद ने एक कानून को मंजूरी दी है जिससे नागरिक समाज समूह की सरकारी निगरानी बढ़ेगी? देखिए, कहना क्या चाह रहे हैं कि किस कंट्री की पार्लियामेंट ने इस तरह के एक लॉ को मंजूरी दी है जहां पर की जो सरकार है वो अब इस देश के सिविल सोसाइटी ग्रुप्स की निगरानी कर सकता है, उन्हें मॉनिटर कर सकता है। तो आंसर होगा टर्की। टर्की के जो प्रेसिडेंट है इनका नाम है रेचेप तैयब अर्दोआन। जो फ्रेंड्स ये लिखा है ना, इसको अर्दोगन नहीं पढ़ते हैं, टर्किश भाषा में इसको अर्दोआन पढ़ते हैं, अर्दोआन। और यहाँ की कैपिटल है अंकारा और यहाँ की लार्जेस्ट सिटी है इस्तानबुल। तो याद रखना लार्जेस्ट सिटी जो है ये इस्तानबुल है और इस्तानबुल को पहले बोला जाता था कॉन्स्टेंटिनोपल। तो ये कई बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है कि कॉन्स्टेंटिनोपल किस सिटी का पूर्व नाम था, तो आंसर होगा इस्तानबुल। साथ ही टर्की की करेंसी है टर्किश लीरा और टर्की याद रखना एक ट्रांसकॉन्टिनेंटल कंट्री है। ट्रांसकॉन्टिनेंटल कंट्री वे कंट्रीज होती हैं जो कि एक से ज्यादा कॉन्टिनेंट में जिनका एरिया होता है या फिर एक से ज्यादा कॉन्टिनेंट में वे घिरी होती हैं। जैसे कि टर्की है तो इसका कुछ हिस्सा वेस्टर्न एशिया में है और कुछ हिस्सा ईस्टर्न यूरोप में है। तो इसी तरह से रशिया है, उसका कुछ पार्ट जो है वो एशिया में है और कुछ पार्ट यूरोप में है। तो और भी इस तरह की ट्रांसकॉन्टिनेंटल कंट्री है, आप जरूर सर्च कीजिएगा। साथ ही सी ऑफ मरमरा ये है जो टर्की को एशियन और यूरोपियन लैंड्स में डिवाइड करता है। ये ब्लैक सी को एशियन सी में डिवाइड करता है और सी ऑफ मरमरा पूरी तरह से टर्की के अंदर लोकेटेड है। साथ ही बॉस्फोरस स्ट्रेट ये ब्लैक सी को सी ऑफ मरमरा से कनेक्ट करता है। तो ये आप टर्की की लोकेशन इसमें देख सकते हैं और ये है सी ऑफ मरमरा, जिसके कि अगर आप वेस्ट में देखें तो ये टर्की का वो भाग है जो यूरोप में है और अगर जो, जो इसका जो इसके ईस्ट में है ये एशिया में है। राजा मानसिंह तोमर सम्मान के लिए किसे चुना गया? तो ये चुना गया है अभिनव कला परिषद को, जिसकी स्थापना तबला प्लेयर सुरेश तानसेन ने की थी। और ये भी याद रखना कि तानसेन समारोह ये मध्य प्रदेश के ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है और इस बार संतूर वादक पंडित सतीश व्यास को ये सम्मान दिया गया है। निम्नलिखित में से किसने 2019 में प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के कार्यान्वयन के लिए सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले केंद्र शासित प्रदेश का पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है पुडुचेरी ने। पुडुचेरी की लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं किरण बेदी और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं वी नारायण स्वामी। देखिए, जो ये प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन है ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जिसका मकसद ये है कि 2022 तक सभी के पास अपना घर हो और इसको जो लॉन्च किया गया था वो 25 जून 2015 में लॉन्च किया गया था।
साथ ही फ्रेंड्स अगर हम पुडुचेरी की बात करें तो चार फ्रांस की जो कॉलोनीज रह चुकी हैं, पुडुचेरी, कराईकल, माहे, यनम, इनसे मिलकर ये बनी है पुडुचेरी। और फर्स्ट नवंबर 1954 को इसका भारत में विलय किया गया। पहले इसको पौंडीचेरी बोला जाता था, लेकिन 20 सितंबर 2006 को इसका नाम बदलकर पुडुचेरी कर दिया गया था। और जो पुडुचेरी है ये कोरोमंडल कोस्ट पर लोकेटेड है। साथ ही दो लोकेशन आप याद रखना, दो प्लेसेस, एक तो श्री अरबिंदो आश्रम और ओरोविल टाउनशिप, ये दोनों ही पुडुचेरी में है। ओरोविल टाउनशिप तो आप बिल्कुल याद रखना, ये एसएससी में भी पूछा जा चुका है और इंटेलिजेंस ब्यूरो का जो पेपर हुआ था एसीआईओ का, उसमें भी ये पूछा गया था कि ओरोविल टाउनशिप कहाँ पर है। साथ ही जो पुडुचेरी के लोग हैं ये इंग्लिश, तमिल, तेलुगु, मलयालम के अलावा फ्रेंच लैंग्वेज भी बोलते हैं। साथ ही फाइनेंस मिनिस्टर ने हाल ही में, ये नवंबर की बात है, प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन के लिए 18,000 करोड़ की एडिशनल ग्रांट अप्रूव की है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी हमारे एग्जाम में बन जाते हैं और हम सोचते हैं कि ये क्वेश्चन कहाँ से बना है, क्योंकि देखिए अगर आप केवल ये हेडलाइन देखेंगे तो बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं लगेगा, लेकिन इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं कि कितनी अमाउंट जो है अप्रूव की गई है प्राइम मिनिस्टर आवास योजना के लिए। किस राज्य ने राज्य सरकार की डिजिटल पहुंच सुनिश्चित करने के लिए डिजीनेस्ट मोबाइल ऐप लॉन्च किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा पंजाब। तो पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह और यहाँ के जो गवर्नर हैं ये हैं वीपी सिंह बदनौर और यहाँ की कैपिटल है चंडीगढ़। अगर हम पंजाब से जुड़े Current Affairs की बात करें तो पंजाब गवर्नमेंट ने हाल ही में आई रखवाली ऐप को भी लॉन्च किया है। साथ ही पंजाब सीएम ने हाल ही में पीआर इनसाइट मोबाइल ऐप और वेब पोर्टल को भी लॉन्च किया है। ये हमने अपने प्रीवियस सेशंस में कवर किए हुए हैं Current Affairs, तो अगर आप इनको डिटेल में देखना चाहते हैं तो खुद से सर्च कर सकते हैं। ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने और सेल्फ सस्टेनेबल बनने के लिए केवीआईसी द्वारा अनावरण की गई खादी इंडिया की आधिकारिक ई कॉमर्स साइट का नाम बताइए। तो ये है ई खादी इंडिया डॉट कॉम। अगर हम केवीआईसी की बात करें यानी Khadi and village industries commission, तो इसकी स्थापना अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन को द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत की गई थी। तो ये भी पूछा जाता है कि किस पंचवर्षीय योजना के तहत इसकी स्थापना की गई थी। ये ऑर्गेनाइजेशन जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएम यानी ministry of micro small and medium enterprises के अंदर कार्य करती है। इसका हेड ऑफिस है मुंबई में और इसके चेयरमैन है अरविंद सक्सेना। प्रौद्योगिकी सूचना पूर्वानुमान और मूल्यांकन परिषद यानी TIFAC, इंग्लिश में बात करें तो technology information forecasting and assessment council, इसके द्वारा तैयार किया गया एक डॉक्यूमेंट है जिसका नाम है एक्शन एजेंडा फॉर आत्मनिर्भर भारत। तो ये किसने जारी किया है?
तो ये जारी किया है डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह ने। डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह के पास तीन मिनिस्ट्रीज हैं, ministry of science and technology, ministry of health and family welfare और मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस। तो क्वेश्चन आप ध्यान से समझिएगा और इसका आंसर होगा डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन से जुड़े अगर Current Affairs की बात करें तो इन्होंने तो इन्हें हाल ही में गावी, जो कि एक वैक्सीन अलायंस है, इसका बोर्ड मेंबर भी नॉमिनेट किया गया है। साथ ही डॉक्टर हर्षवर्धन ने हाल ही में ओशन डेटा मैनेजमेंट के लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जिसका नाम है डिजिटल ओशन। साथ ही फ्रेंड्स हर्षवर्धन जी ने भारत की इंडिजिनस फर्स्ट न्यूमोकोकल वैक्सीन बनाई है जो कि न्यूमोनिया के लिए है और इसका नाम है न्यूमोसिल। तो ये भी याद रखना, न्यूमोनिया ये जो है पी से शुरू होता है लेकिन इसको पढ़ा जाता है निमोनिया, एन से इसको प्रोनाउंस किया जाता है लेकिन जो इसकी स्पेलिंग है ये पी से शुरू होती है। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने पावर सरप्लस क्षेत्र बनने के लिए एनएचपीसी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं जम्मू एंड कश्मीर ने। एनएचपीसी यानी national hydro electric power corporation, ठीक है, इसके साथ किए हैं। जम्मू कश्मीर की बात करें तो यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा और आर के सिंह ये हैं union minister of state for power new and renewable energy, इन्होंने ही उद्घाटन किया है। और ये भी याद रखना कि जो जम्मू एंड कश्मीर है इसकी दो कैपिटल है, श्रीनगर जो कि समर कैपिटल है, जम्मू ये विंटर कैपिटल है। मध्य प्रदेश से जुड़े, माफ कीजिएगा, जम्मू एंड कश्मीर से जुड़े Current Affairs की बात करें तो जम्मू एंड कश्मीर में हाल ही में डीडीसी इलेक्शंस हुए हैं। तो यहाँ पर सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के रूप में बीजेपी उभरी है जिसने कि पिचहत्तर सीट्स यहाँ पर पाई हैं। अगर ओवरऑल हम बात करें, अगर गठबंधन को भी मिलाएं तो गुपकार अलायंस ने सबसे ज्यादा सीट्स यहाँ पर दर्ज की हैं। साथ ही जम्मू एंड कश्मीर ने नाफेड के साथ एक पैक्ट साइन किया है जिसके तहत यहाँ का जो हॉर्टिकल्चर प्रोड्यूस है या जो उत्पाद है हॉर्टिकल्चर से जुड़े उनको एक ग्लोबल मार्केट प्रोवाइड कराया जाएगा। नाफेड का मतलब है national agriculture cooperative marketing federation of India. साथ ही जम्मू एंड कश्मीर के श्रीनगर में स्थित अमर सिंह कॉलेज, इसको यूनेस्को का एक अवार्ड मिला है फॉर कल्चरल हेरिटेज कंजर्वेशन। साथ ही जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ऑफिसर्स के लिए स्पैरो सिस्टम को भी लॉन्च किया है। स्पैरो का मतलब है smart performance appraisal report recording online window. तो ये फुल फॉर्म भी आप नोट कर लीजिएगा। साथ ही आपको मालूम होगा कि जम्मू एंड कश्मीर में दो ऑफिशियल लैंग्वेजेस थी, उर्दू एंड इंग्लिश, लेकिन अब क्या किया गया है, सरकार द्वारा तीन एड, तीन और ऑफिशियल लैंग्वेजेस ऐड कर दी गई हैं। ये सितंबर की करंट अफेयर है। तो कश्मीरी, डोगरी और हिंदी ये भी अब ऑफिशियल लैंग्वेजेस के रूप में शामिल कर दी गई हैं। तो अब टोटल फाइव ऑफिशियल लैंग्वेजेस हो गई हैं, उर्दू, इंग्लिश, कश्मीरी, डोगरी एंड हिंदी।
आगे बढ़ते हैं। चौथा ग्लोबल आयुर्वेद महोत्सव कब आयोजित किया जाएगा? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा सी, 12 मार्च से 19 मार्च 2021 तक चौथा ग्लोबल आयुर्वेद महोत्सव आयोजित किया जाएगा। ये सूचना दी है वी मुरलीधरन ने, जो कि union minister of state for external affairs के साथ साथ minister of state for parliamentary affairs भी हैं। विश्व मौसम विज्ञान संगठन यानी डब्ल्यू एम ए जो कि जिनेवा में है, तो इससे किस मौसम संबंधी वेधशाला ने शताब्दी अवलोकन स्टेशन का दर्जा प्राप्त किया है, यानी सेंटेनियल ऑब्जर्विंग स्टेशन का स्टेटस किसने प्राप्त किया है? तो ये प्राप्त किया है पटना मेट्रोलॉजिकल ऑब्जर्वेटरी ने, जिसकी स्थापना अठारह सौ सड़सठ में हुई थी। दक्षिण एशिया ऊर्जा सुरक्षा के लिए केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में गठित उच्च स्तरीय समूह की अध्यक्षता कौन करेंगे? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, राम विनय शाही, जो कि यूनियन पावर सेक्रेटरी हैं। कभी-कभी आप इंग्लिश के जो इंग्लिश में जो क्वेश्चन लिखा है वो भी जरूर पढ़ा करें, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि इंग्लिश वाला क्वेश्चन ज़्यादा समझ में आ जाता है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक में कोच्चि मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया है। इस पाइपलाइन की लंबाई कितनी है? तो इस पाइपलाइन की लंबाई है 350 किलोमीटर और इसको बनाया है गेल ने। कभी क्वेश्चन इस तरह से भी बन सकता था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में Kochi Mangaluru gas natural gas pipeline का उद्घाटन किया है कर्नाटक में, जिसकी लेंथ 350 किलोमीटर है। तो इसको किसने बनाया है? तो आंसर होगा गेल। अंटार्कटिका के लिए 40वां भारतीय वैज्ञानिक अभियान हाल ही में किस बंदरगाह से या किस पोर्ट से रवाना किया गया? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, मुर्मुगांव, जो कि गोवा में है। ये पोर्ट गोवा में लोकेटेड है। देखिए, जो ये अभियान लॉन्च किया गया है, एक्सपीडिशन जो लॉन्च किया गया है, इसमें साइंटिस्ट भी हैं, इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, टेक्नीशियंस हैं, तो ये सभी जो है रिसर्च कार्य के लिए भेजे गए हैं। और ये भी आप याद रखना कि national centre for polar and ocean research N C P O R ये गोवा में लोकेटेड है। और भारत के अंटार्कटिका में दो स्टेशन हैं, एक तो मैत्री, दूसरा भारती। लेकिन आप कंफ्यूज मत होना हिमाद्री नाम से, क्योंकि जो हिमाद्री है ये आर्कटिक स्टेशन है, ठीक है। तो भारत का आर्कटिक स्टेशन क्या है? हिमाद्री। और अंटार्कटिक स्टेशन कौन से हैं? मैत्री एंड भारती। निम्नलिखित में से किस शहर में केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने एक प्रवासी श्रमिक सेल का उद्घाटन किया? तो ये किया है सूरत में, इन गुजरात।
धर्मेंद्र प्रधान जो है ये cabinet minister for petroleum and natural gas and steel, ये विभाग इनके पास है। साथ में जो इन्होंने माइग्रेंट वर्कर सेल ये लॉन्च किया है, तो इसके तहत जो है जो माइग्रेंट्स होंगे उनको उनके स्किल के बेसिस पर क्लासीफाई किया जाएगा और उसके तहत उनकी सहायता की जाएगी, उनको रोजगार प्रोवाइड कराया जाएगा। धर्मेंद्र प्रधान ने हाल ही में भारत का आठवां oil and gas production plant launch किया है वेस्ट बंगाल में। साथ ही ऑयल इंडिया लिमिटेड द्वारा एक कैंपेन शुरू किया गया है, सिस्मिक सर्वे कैंपेन, इसका भी इन्होंने उद्घाटन किया है। साथ ही धर्मेंद्र प्रधान ने पुणे में भारत का सौवां M N G L C N G station भी लॉन्च किया है। किस देश ने आलोक शर्मा को संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन सी ओ पी 26 के पूर्णकालिक यानी फुल टाइम अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा United Kingdom. Boris Johnson United Kingdom के प्राइम मिनिस्टर हैं और आलोक शर्मा यूके गवर्नमेंट में बिजनेस सेक्रेटरी हैं। यहाँ पर सी ओ पी का अर्थ है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। ये क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस इस साल नवंबर के महीने में होने वाली है और इसका वेन्यू रहेगा ग्लासगो, जो कि स्कॉटलैंड की लार्जेस्ट सिटी है। अच्छा, एक जानने वाली बात है कि United Kingdom, Great Britain and England, इनमें क्या अंतर है? तो आप इस चार्ट को देखिए, यह है ग्रेट ब्रिटेन। तीन कंट्रीज ग्रेट ब्रिटेन का हिस्सा हैं, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड एंड वेल्स। यह है यूनाइटेड किंगडम। अब अगर आप इस Great Britain and Northern Ireland को मिला दें तो यूनाइटेड किंगडम बनता है। यानी आप कह सकते हैं कि United Kingdom equals to Great Britain plus Northern Ireland, या फिर आप कह सकते हैं कि United Kingdom equals to England plus Scotland plus Wales plus Northern Ireland. देखिए, आयरलैंड दो देशों में विभाजित है, एक है रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड और दूसरा है नॉर्दर्न आयरलैंड। तो आप ये कह सकते हैं कि England, Scotland, Wales and Northern Ireland मिलकर यूनाइटेड किंगडम को बनाते हैं। अगर आपने ये पहली बार जाना है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। निम्नलिखित में से किसने M pension Manipur app launch किया है? अगर आप ये जानते हैं कि मणिपुर के सीएम कौन है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप आसानी से दे सकते हैं। मणिपुर के सीएम है एन बीरेन सिंह, तो इस क्वेश्चन का आंसर भी होगा एन बीरेन सिंह। साथ ही और ऑप्शंस में देख लेते हैं, नेफ्यू रियो ये नागालैंड के चीफ मिनिस्टर हैं, कॉनरेड सांगमा ये मेघालय के चीफ मिनिस्टर हैं, सर्बानंदा सोनोवाल ये आसाम के चीफ मिनिस्टर हैं। बात करते हैं मणिपुर से जुड़े कुछ फैक्ट्स की। यहाँ की गवर्नर है नजमा हेपतुल्ला, कैपिटल है इम्फाल। मैतेई पीपल, देखिए ये क्वेश्चन एक बार यूपीएससी प्रीलिम्स में मैच द फॉलोइंग्स में पूछा गया था, तो याद रखना मैतेई पीपल मणिपुर से बिलोंग करते हैं और लाई हरोबा ये इनका काफ़ी खास फेस्टिवल है, काफ़ी खास त्योहार है।
साथ ही और इनके मेन फेस्टिवल देख लेते हैं, सिरोई लिली फेस्टिवल, लाई हरोबा, याओशांग, डोल जात्रा एंड रासलीला। अगर बात करें यहाँ के फेमस स्पोर्ट्स की तो मुकना, याबी लकपी जो कि एक कोकोनट स्नैचिंग गेम है, एक रग्बी की तरह एक गेम है, और खोंग खांगजेई और थांगता। थांगता के बारे में एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम हाल ही में जानेंगे। यहाँ की इंपॉर्टेंट प्लेसेस देख लेते हैं, श्री गोविंदी जी टेम्पल, शहीद मीनार, नुपीलैन जो कि विमेंस वार मेमोरियल कॉम्प्लेक्स है, आईएनए मेमोरियल जो कि मोइरांग में है, Loktak lake, Keibul Lamjao national park, Shirui hill, Dzukou valley, state museum, Khongjom war memorial complex, India peace memorial, ये सभी यहाँ के इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना, संगाई डियर ये पूरे विश्व में केवल मणिपुर में पाया जाता है। देखिए ये है लोकटक लेक, इसमें जो आप ग्रीन लैंड मास देख रहे हैं, ये सर्कुलर जो आप या स्फेयर आप कह सकते हैं, ये ग्रीन लैंड मास, इसको बोलते हैं फुमडीज। ये इस लेक में इस ये इस लेक में तैरते रहते हैं। केवल जो लेमजाऊ नेशनल पार्क है जो कि वर्ल्ड का ओनली फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, ये इन्हीं फुमडीज पर है। क्या नाम है इसका? केबुल लेमजाऊ नेशनल पार्क। ये वर्ल्ड का ओनली फ्लोटिंग नेशनल पार्क है। अब जानते हैं मणिपुर से जुड़े कुछ और Current Affairs. तो मणिपुर गवर्नमेंट ने हाल ही में ऑयल पाम प्रोजेक्ट लॉन्च किया है। साथ ही मणिपुर गवर्नमेंट ने इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम इसको भी लॉन्च किया है, ताकि जो लोगों में डिस्ट्रेस देखा जा रहा है उसको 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 जो है हेल्प किया जा सके उन लोगों को। साथ ही अमित शाह ने हाल ही में मणिपुर में थौबल डैम इसकी भी आधारशिला रखी। साथ ही इंडिया की फर्स्ट नेशनल यूनिवर्सिटी ये भी मणिपुर में है, ये 2018 में इसको स्थापित किया गया था। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 जो कि हरियाणा के पंचकुला शहर में होने वाले हैं, तो इनमें चार गेम्स को इंक्लूड किया गया है, गटका, कलारीपयट्टू, थांगता। अब जो ये थांगता है ये मणिपुर की मार्शल आर्ट है, तो ये भी याद रखना। और चौथा है मालाखंबा। आगे बढ़ते हैं, वीरेंद्र कुमार पॉल को किस देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा रिपब्लिक ऑफ सोमालिया। जो सोमालिया है ये एक ईस्ट अफ्रीकन कंट्री है और यहाँ की जो कैपिटल है ये है मोगादिशु और करेंसी है सोमाली शिलिंग। साथ ही और अपॉइंटमेंट देख लेते हैं जो हाल ही में भारत ने अपने एम्बेसडर नियुक्त किए हैं। तो गौरव अहलूवालिया, इनको रिपब्लिक ऑफ अल्जीरिया में नेक्स्ट एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। अनिंद्य बनर्जी, इनको रिपब्लिक ऑफ कोरिया या साउथ कोरिया आप कह सकते हैं, यहाँ पर अपॉइंट किया गया है।
ए अजय कुमार, इनको रिपब्लिक ऑफ बुरुंडी में नेक्स्ट एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। सुशील कुमार सिंघल, इनको सोलोमन आइलैंड में नियुक्त किया गया है। नीना मल्होत्रा, इनको सैन मैरिनो में भारत का नेक्स्ट एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। यूनेस्को में जो भारत का परमानेंट डेलीगेशन है उसमें भारत के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बने हैं विशाल वी शर्मा। तो ये सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इनको नोट कर लीजिएगा। किस राज्य में हाल ही में आपदा से निपटने के लिए भारत की पहली ऑल फीमेल टीम तैनात की गई है, यानी इस टीम में सभी महिलाएं हैं? ये की गई है उत्तर प्रदेश में। स्पेसिफिकली बात करें तो उत्तर प्रदेश के गढ़ मुक्तेश्वर टाउन में। बात करें अगर एनडीआरएफ यानी नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स की, तो 2006 में इसका गठन हुआ था और पूरे देश में 12 इसकी बटालियंस हैं जो कि ऑपरेशनल हैं और इसके डायरेक्टर जनरल हैं सत्यनारायण प्रधान। निम्नलिखित में से किसने भारतीय सेना में प्रथम अतिरिक्त महानिदेशक मानवाधिकार के रूप में कार्य संभाला है, यानी first additional director general human rights? Options आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा गौतम चौहान। बाकी के ऑप्शन देख लेते हैं। एस एस देसवाल, ये आईटीबीपी के डीजी हैं यानी डायरेक्टर जनरल हैं। राकेश अस्थाना, ये बीएसएफ में डायरेक्टर जनरल हैं। सुखदीप सांगवान, ये असम राइफल्स में डायरेक्टर जनरल हैं। तो देखिए जो ये ह्यूमन राइट्स सेल है ये भारत में किसी भी प्रकार के ह्यूमन राइट्स वायोलेशन के लिए एक नोडल पॉइंट बनाया गया है और इसको सबसे पहले अप्रूव किया गया था 2019 में। एशिया प्रशांत क्षेत्र में गूगल क्लाउड के प्रमुख कौन बने? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा करण बाजवा। तो एशिया प्रशांत क्षेत्र में गूगल क्लाउड के प्रमुख इनको बनाया गया है। पहले ये भारत में ही प्रमुख थे, अब इनको एशिया प्रशांत क्षेत्र की भी जिम्मेदारी दे दी गई है। आइस एज का संरक्षित वोली राइनो किस देश में पाया गया? तो ये पाया गया है रशिया में। स्पेसिफिकली बात करें तो रशिया का जो साइबेरिया रीजन है यहां पर पाया गया है। हाल ही में किस देश का श्रीविजय एयर बोइंग 737 यात्री विमान दुर्घटनाग्रस्त हुआ? तो ये हुआ है इंडोनेशिया में। और ये विमान जो है जकार्ता से इसने उड़ान भरी थी पेंटियानक के लिए और ये इसी बीच जावासी में क्रैश हो गया। जावासी जो है ये इंडोनेशिया की वाटर टेरिटरी में आता है और इंडोनेशिया की कैपिटल है जकार्ता। एफएसएसएआई ने भोजन में ट्रांस वसा का स्तर 5% से घटाकर कितना प्रतिशत कर दिया है? तो ये कर दिया है 3%। एफएसएसएआई का मतलब food safety and standards authority of India. और इसका लक्ष्य यह है कि 2022 तक इसको और घटाकर 2% कर दिया जाए। अभी 5% से 3% किया है 2021 में और 2022 तक 2% कर दिया जाएगा।
बात करें फ्रेंड्स FSSAI की, तो ये ministry of health and family welfare के अंडर एक ऑटोनॉमस बॉडी है और इसकी स्थापना food safety and standards act 2006 के तहत की गई थी। इसका हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली में और रीता तेवतिया इसकी चेयरपर्सन है और इसके सीईओ हैं अरुण सिंघल। इकतालीसवीं वार्षिक छह सदस्यीय खाड़ी सहयोग परिषद यानी गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल शिखर सम्मेलन किस स्थान पर संपन्न हुआ? तो ये हुआ है सऊदी अरब के अल उला शहर में। देखिए, जो ये गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल है ये एक regional intergovernmental political and economic union है और इसमें जो है जितने भी गल्फ कंट्रीज हैं वो इसके सदस्य हैं एक्सेप्ट इराक, यानी इराक को छोड़कर। तो यहाँ से एक बात आपको ये भी मालूम पड़ी कि जो इराक है ये भी एक गल्फ स्टेट है। तो कौन कौन से गल्फ स्टेट है? सात गल्फ स्टेट्स हैं, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arab, United Arab Emirates and Iraq. तो ये सभी गल्फ स्टेट्स हैं, लेकिन गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में इराक इसका सदस्य नहीं है। ये क्वेश्चन भी अगर आप पीसीएस लेवल की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें पूछा जाता है, आपको चार ऑप्शन दिए होंगे और पूछा जाएगा कि इनमें से कौन गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का सदस्य नहीं है, तो आंसर होगा इराक। और जो ये गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल है इसका हेडक्वार्टर्स है सऊदी अरबिया के रियाद में और 1981 में इसका चार्टर साइन किया गया था। भारत ने आंध्र प्रदेश में सड़क नेटवर्क को अपग्रेड करने के लिए किस बैंक के साथ 646 मिलियन यूएस डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं फ्रेंड्स न्यू डेवलपमेंट बैंक ने। अब इन सभी के हेडक्वार्टर्स भी देख लेते हैं। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर्स है वॉशिंगटन डीसी में। न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसे ब्रिक्स बैंक भी कहते हैं, इसका हेडक्वार्टर्स है शंघाई में। एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर्स है मनीला में। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक इसका हेडक्वार्टर्स है बीजिंग में। हाल ही के अगर वर्ल्ड बैंक से जुड़े हम लोन की बात करें जो इसने इंडिया को अप्रूव किए हैं, तो मनरेगा और रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर को सपोर्ट करने के लिए एनडीबी ने, एनडीबी की बात कर रहे हैं, एनडीबी ने वन बिलियन यूएस डॉलर का लोन अप्रूव किया है। साथ ही friends Delhi Meerut RRTS project यानी रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम जो कि दिल्ली और मेरठ के बीच चलाया जाएगा, इसके लिए भी एनडीबी ने 500 मिलियन यूएस डॉलर का लोन अप्रूव किया है। साथ ही friends Mumbai metro line six project के लिए इसने 241 मिलियन यूएस डॉलर का लोन अप्रूव किया है। अच्छा, कभी-कभी क्वेश्चन ये भी आ जाएगा, इन जो ये सेकंड और थर्ड जो पॉइंट है इन तीनों को मिलाकर ऐसा भी पूछा जा सकता है कि किस की न्यू डेवलपमेंट बैंक ने Mumbai metro and Delhi Meerut RRTS के लिए कितने रुपए का लोन या कितने यूएस डॉलर का लोन अप्रूव किया है, किस अमाउंट का लोन अप्रूव किया है, तो उसमें आंसर होगा 741। तो ऊपर जो हमने दूसरा और तीसरा पॉइंट पढ़ा ये इंडिविजुअल प्रोजेक्ट्स का पढ़ा, 500 मिलियन जो है ये दिल्ली मेरठ आरआरटीएस के लिए और मुंबई मेट्रो के लिए 241। अगर कंबाइंड पूछा जाए तो इनको ऐड कर देना, 741 मिलियन यूएस डॉलर का लोन अप्रूव किया है इन दोनों प्रोजेक्ट्स के लिए।
दूसरे खेलो इंडिया विंटर गेम्स 11 फरवरी से कहां शुरू होंगे? तो ये शुरू होंगे कश्मीर के गुलमर्ग में। और ये याद रखना ये दूसरे गेम है, और जो first ever Khelo India winter games हैं ये भी गुलमर्ग में ही संपन्न हुए थे, और ये जो अब होने वाले हैं ये दूसरे खेलो इंडिया विंटर गेम्स हैं और ये भी यहीं पर संपन्न होंगे गुलमर्ग में। किस बैंक ने सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों यानी एमएसएमई को वन टाइम रिस्ट्रक्चरिंग ओटीआर के लिए ऑनलाइन आवेदन करने में सक्षम बनाने के लिए सिडबी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं बैंक ऑफ बड़ौदा ने। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि बैंक ऑफ बड़ौदा में बैंक ऑफ बड़ौदा में विजय बैंक और देना बैंक का विलय हो चुका है, और जो बैंक ऑफ बड़ौदा है इसके नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हैं डॉक्टर हसमुख अधिया और यहाँ के एमडी एंड सीईओ हैं श्री संजीव चड्ढा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जानना ये काफ़ी जानना जरूरी है क्योंकि काफ़ी चर्चा में रहा रिस्ट्रक्चरिंग का मतलब क्या है। तो रिस्ट्रक्चरिंग का मतलब होता है पुनर्गठन, यानी आप रिस्ट्रक्चरिंग के जरिए अपने कर्ज की समय सीमा को बढ़ा सकते हैं। जैसे आपने कोई लोन दो साल के लिए आठ प्रतिशत की ब्याज दर से लिया है तो आप लोन स्ट्रक्चरिंग के जरिए अपने कर्ज की समय सीमा में बदलाव कर सकते हैं। पहले रिस्ट्रक्चरिंग कॉर्पोरेट लोन पर दी जाती थी, लेकिन अब इसे रिटेल और व्यक्तिगत लोन पर भी लागू कर दिया गया है। यानी आपने अगर अपनी ईएमआई नहीं भरी है तो उसमें आपको कुछ छूट दी जा सकती है, वो बैंक आपको टर्म एंड कंडीशन बताएंगे। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि सिडबी ने हाल ही में do it yourself DIY इस तरह का एक एक वेब पोर्टल भी लॉन्च किया है, ताकि जो कस्टमर्स हैं वो अपना रिस्ट्रक्चरिंग प्रपोजल जो है ऑनलाइन सबमिट कर सके। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आप बैंक के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, डू इट योरसेल्फ ये सिडबी ने लॉन्च किया है। साथ ही बैंक ऑफ बड़ौदा से जुड़े हुए Current Affairs की बात करें तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने हाल ही में अपना मेडन न्यू ईयर कैंपेन, अपना पहला कैंपेन लॉन्च किया है, इसका नाम है एक फॉर एवर रिश्ता। साथ ही बैंक ऑफ बड़ौदा ने हाल ही में व्हाट्सएप बैंकिंग सर्विस भी शुरू की है। बैंक ऑफ बड़ौदा ने हाल ही में डिजिटल लैंडिंग प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया है। बैंक ऑफ बड़ौदा ने हाल ही में, ये तो हो गया व्हाट्सएप बैंकिंग सर्विस शुरू की है। साथ ही बैंक ऑफ बड़ौदा ने इसके साथ डिफेंस फोर्सेस के साथ बड़ौदा मिलिट्री सैलरी पैकेज, इसके लिए भी एक एमओयू साइन किया है। साथ ही बैंक ऑफ बड़ौदा ने केयर रेटिंग के साथ भी एक एमओयू साइन किया है। दुनिया के सबसे बुजुर्ग प्रथम श्रेणी क्रिकेटर एलन बर्गेस का हाल ही में निधन हो गया, वह किस देश के थे? तो ये थे न्यूजीलैंड के। साथ ही फ्रेंड्स अगर बात करें और कौन-कौन से स्पोर्ट्समैन न्यूजीलैंड के जो हैं वो उनकी मृत्यु हुई है, तो देखिए former New Zealand allrounder John R Reid, इनका भी हाल ही में निधन हुआ है, ये भी न्यूजीलैंड के थे। साथ ही क्रिकेटर मैट पोरे, ये भी हाल ही में इनका देहांत हुआ है। साथ ही former New Zealand cricketer John F Reid, इनका भी हाल ही में निधन हुआ है। साथ ही जोक एडवर्ड्स, इनका भी हाल ही में निधन हुआ है। तो ये सभी न्यूजीलैंड के हैं और ये Current Affairs से जुड़े हुए हैं।
पूर्व Manchester City footballer Colin Bell, जिनका हाल ही में निधन हुआ, उन्हें किस नाम से जाना जाता था? तो फ्रेंड्स इन्हें जाना जाता था the king of the Kippax, इस नाम से जाना जाता था। निम्नलिखित में से किसने CAPF जवानों के लिए खादी की आपूर्ति के लिए केवीआईसी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं आईटीबीपी ने। देखिए, भारत में जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज यानी CAPF है, ये जो है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत आती हैं। और कौन-कौन सी हैं ये? BSF, CRPF, CISF, ITBP, SSB, Assam Rifles भी, ठीक है। और याद रखना कि जो केवीआईसी है यानी Khadi and village industries commission, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसका गठन अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन को द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत किया गया था। और ये जो है मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के अंतर्गत कार्य करती है और इसका हेड ऑफिस है मुंबई में और इसके चेयरमैन है अरविंद सक्सेना। विश्व में पीपीई किट और सूट के विनिर्माण के मामले में भारत किस नंबर पर है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ऑप्शन डी, तो भारत दूसरे नंबर पर है। ये एक कॉन्फ्रेंस के दौरान स्मृति ईरानी जी ने बताया है। पहले नंबर पर है चीन। पीपीई किट का निर्माण मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स के कार्य क्षेत्र में आता है और स्मृति ईरानी के पास टेक्सटाइल मिनिस्ट्री है। आगे बढ़ते हैं। भारत निम्नलिखित संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की किस प्रमुख सहायक पैनल का नेतृत्व करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D, all of the above. तो भारत जो है Libya sanctions committee, Taliban sanctions committee, counter terrorism committee, इन सभी को चेयर करेगा। साथ ही जो आप पर्सन स्क्रीन पर देख रहे हैं इनका नाम है टी एस तिरुमूर्ति। ये यूनाइटेड नेशंस में भारत के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं जो कि न्यूयॉर्क से कार्यभार संभालते हैं। साथ ही इंदिरा मणि पांडे, ये भी United Nations and other international organisation में भारत के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं, लेकिन ये स्विट्जरलैंड के जिनेवा से कार्यभार संभालते हैं। तो दोनों में अंतर है, एक न्यूजी एक न्यूयॉर्क में है और दूसरे हैं जिनेवा में। तो क्वेश्चन कभी अगर आ जाए आपके सामने तो इस पॉइंट को आप याद रखना। इंदिरा मणि पांडे ये जिनेवा में है भारत के रिप्रेजेंटेटिव और जो टी एस तिरुमूर्ति हैं ये न्यूयॉर्क में है। साथ ही फ्रेंड्स आप ये भी याद रखना कि हाल ही में Bharat, Ireland, Kenya, Mexico and Norway इन्हें यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के नॉन परमानेंट मेंबर के रूप में शामिल किया गया है। ये आठवीं बार है कि भारत इस सदस्यता को ग्रहण कर रहा है। इन्हें 2021-22 टर्म के लिए चुना गया है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने गुवाहाटी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D, justice Sudhanshu Dhulia. साथ ही फ्रेंड्स ये भी आप याद रखना कि जस्टिस एस मुरलीधरन इनको उड़ीसा हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस बनाया गया है।
साथ ही जस्टिस आर एस चौहान, इनको उत्तराखंड हाई कोर्ट का नया चीफ जस्टिस बनाया गया है। रवि मालीमत, इनको हिमाचल प्रदेश की जो हाई कोर्ट है वहां का चीफ जस्टिस बनाया गया है। पंकज मिथल, इनको Jammu and Kashmir and Ladakh high court का चीफ जस्टिस बनाया गया है। साथ ही ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है कि तेलंगाना हाई कोर्ट की फर्स्ट वुमेन चीफ जस्टिस बनी है हिमा कोहली। तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि जस्टिस हिमा कोहली किस हाई कोर्ट की पहली वुमेन चीफ जस्टिस बनी है, तो आंसर होगा उस केस में तेलंगाना हाई कोर्ट। साथ ही मोहम्मद रफीक, इन्होंने मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली है। निम्नलिखित में से कौन इक्यावनवें इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल जो कि गोवा में होना होने वाला है, इसके लिए फोकस देश चुना गया है? तो फ्रेंड्स, बांग्लादेश को fifty first international film festival of India which is going to be organised in Goa, इसके लिए फोकस कंट्री चुना गया है। साथ ही फ्रेंड्स, आप ये भी याद रखना कि हाल ही का ये Current Affairs है, तो जो ये फेस्टिवल होने वाला है तो इसमें जो इंटरनेशनल जूरी होगी तो उसके जो चेयरमैन होंगे, उसको जो चेयर करेंगे वो होंगे अर्जेंटीना के पैब्लो सेसार। शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए इसरो कितनी अटल टिंकरिंग लैब्स को अपनाएगा, यानी उनको अडॉप्ट करेगा? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और हम सही ऑप्शन यहाँ पर होगा हंड्रेड, ऑप्शन सी। तो जो इसरो है ये शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए हंड्रेड अटल टिंकरिंग लैब्स को एडॉप्ट करेगा, यानी कि अपनाएगा। इसके बारे में फ्रेंड जान लेते हैं, आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। देखिए, नीति आयोग के अटल इनोवेशन मिशन के तहत अटल टिंकरिंग लैब की स्थापना के लिए कई स्कूलों का चयन किया गया है। पूरे देश में लगभग सात हजार अटल टिंकरिंग लैब्स स्थापित की गई हैं। तो इसका मकसद स्टूडेंट्स के बीच इनोवेशन, क्रिएटिविटी और वैज्ञानिक पहलुओं को बढ़ावा देना है। यह lab three D printing, artificial intelligence और रोबोटिक्स की नई तकनीकों से छात्रों को अवगत कराती है। साथ ही बच्चे स्टेम यानी साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथ्स को प्रैक्टिकली समझें, ये भी इन लैब का मुख्य मकसद है। आगे बढ़ते हैं। साथ ही friends, Atal innovation mission and serious innovation programme जो कि रशिया का है, तो इन इन दोनों ने मिलकर इसको लॉन्च किया है, एम सीरियस इनोवेशन प्रोग्राम 3.0। तो ये भी पूछा जा सकता है कि किस कंट्री के साथ शुरू किया गया है, तो आंसर होगा रशिया के साथ। यहाँ पर आपको ये याद रखना जरूरी है, ये पीसीएस में भी पूछा गया है कि अटल इनोवेशन मिशन ये किसकी पहल है, तो ये नीति आयोग की पहल है। कोयला खदानों के सुचारू संचालन के लिए सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम किसने शुरू किया है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं। फ्रेंड्स देखिए, अगर आपको ये पता है कि हमारे देश में कोयला मंत्री कौन है तो आप इस क्वेश्चन का आंसर गलत कर सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन कोयला के लिए है और हमारे जो कोयला मंत्री हैं ये है प्रहलाद जोशी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, यानी अमित शाह। इस सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम को अमित शाह जी ने सुचारू संचालन के लिए इसको शुरू किया है। तो आपको यहाँ से दो चीजें मालूम पड़ गई, एक तो ये कि यूनियन मिनिस्टर ऑफ कोल हैं प्रहलाद जोशी और इस सिस्टम को लॉन्च किया है अमित शाह जी ने।
तुर्लापति कुटुंबा राव का हाल ही में निधन हो गया, वह एक वरिष्ठ क्या थे? तो फ्रेंड्स ये एक वरिष्ठ जर्नलिस्ट थे। देखिए जिन भी व्यक्ति का देहांत हो जाता है या निधन हो जाता है और उस बारे में अगर शोक प्रकट किया जाता है प्राइम मिनिस्टर द्वारा या फिर प्रेसिडेंट द्वारा या फिर वाइस प्रेसिडेंट द्वारा, इसका मतलब वो काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सन रहे हैं, काफ़ी एमिनेंट पर्सन रहे हैं, तो वे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर vice president expresses grief on passing away of veteran journalist Turlapati Kutumba Rao. तो इसलिए क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये जर्नलिस्ट हैं, जर्नलिस्ट रह चुके हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती मनाने के लिए गठित उच्च स्तरीय समिति का प्रमुख कौन होगा? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए नरेंद्र मोदी। तो देखिए ये जो कमेटी बनाई गई है ये इसलिए बनाई गई है ताकि जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं तो इनके बारे में जो इन्होंने एक्टिविटीज़ की हैं इनको दिल्ली, कोलकाता और पूरे भारत में इसका प्रचार किया जाए, लोगों को जागरूक किया जाए। साथ ही वेस्ट बंगाल में चुनाव भी हैं तो ये एक जो है काफ़ी अहम मुद्दा भी बन जाता है। अगर हम नेताजी सुभाष चंद्र बोस की बात करें तो तेईस जनवरी अट्ठारह सौ सत्तानवे को उड़ीसा के कटक में इनका जन्म हुआ था और 1920 में इन्होंने आईसीएस की परीक्षा पास कर ली थी और जय हिंद स्लोगन इन्होंने दिया था। और इनको ये आप याद रखना, एग्जाम में पूछा जाता है, beacon of light of Asia और पैट्रियट ऑफ पैट्रियट्स, इस नाम से भी इनको जाना जाता है। और आपको बता दें कि 1930 में ये कलकत्ता के मेयर भी बने थे और जनवरी 1938 में ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी बने थे। फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये बेलगांव सेशन लिखा है ये यहाँ पर रॉन्ग है, ये होगा यहाँ पर हरिपुरा सेशन, ये गलती से लिखा गया है, इसके लिए माफी चाहूंगा। ये होगा यहाँ पर हरिपुरा सेशन, 1938 में ये चुने गए थे। और उन्नीस सौ उनतालीस में 1939 में भी इन्होंने गांधी जी के कैंडिडेट पताबी सीतामरण सीता राम अय्यर को हरा दिया था। लेकिन फ्रेंड्स गांधी जी के डिफरेंसेस की वजह से इन्होंने यहाँ से रिजाइन कर दिया था। उसके बाद कौन चुने गए थे? उसके बाद चुने गए थे राजेंद्र प्रसाद जी। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो राजेंद्र प्रसाद जी चुने गए थे जब इन्होंने अपना रेजिग्नेशन दे दिया था। और सितंबर 1944 में इन्होंने एक बहुत फेमस डायलॉग अपना दिया था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। साथ ही फ्रेंड्स इन्होंने जब आज़ाद हिंद की प्रोविजनल गवर्नमेंट बनाई तब भी इन्होंने 1944 में एक स्लोगन दिया, दिल्ली चलो। साथ ही फ्रेंड्स आप ये भी याद रखना कि 22 जून उन्नीस सौ उनतालीस को इन्होंने ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक इसकी भी स्थापना की थी। और दो इनकी काफी फेमस बुक्स हैं। फर्स्ट तो ये है the Indian struggle 1920 to 42, ये एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। और सेकंड वन है एन इंडियन पिलग्रिम। तो ये दोनों ही काफी इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखना। अगर आप विद्या मंदिर या गवर्नमेंट स्कूल में पढ़े हैं तो ये फोटो आपकी यादें ताज़ा कर देगी, क्योंकि यही फोटो स्कूल्स में आपको देखने को मिली होंगी। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो नीस है चित्रा घोष, ये भी हाल ही में इनका निधन हो गया है। राष्ट्रीय युवा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 12 जनवरी को। ये इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इस दिन स्वामी विवेकानंद जी का जन्मदिन होता है।
और ये जो दिवस है राष्ट्रीय युवा दिवस, ये उन्नीस सौ पचासी से मनाया जा रहा है। उन्नीस सौ चौरासी में ऐलान किया गया था कि ये दिवस मनाया जाएगा और उन्नीस सौ पचासी को पहला, पहली बार ये मनाया गया था। डॉक्टर हर्षवर्धन ने किस बंदरगाह पर तटीय अनुसंधान पोत सागर अन्वेषिका लॉन्च किया? तो ये किया है चेन्नई पोर्ट पर। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन इस तरह से भी बनते हैं, ज्यादातर क्वेश्चन इसी तरह से बनते हैं कि सागर अन्वेषिका जो कि हाल ही में खबरों में रहा, ये क्या है? तो पूछ लिया जाता है क्या ये एस्टेरॉइड है, क्या ये, क्या ये मिसाइल है, क्या ये पेट्रोल वेसल है, क्या ये कोस्टल रिसर्च वेसल है? तो उसमें आंसर होगा कोस्टल रिसर्च वेसल। तो एक क्वेश्चन कई तरीके से बन सकता है, तो आप लोग अपने हिसाब से भी इनको क्वेश्चंस को बना सकते हैं। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कैडर के आईएएस, आईपीएस और आईएफएस अधिकारियों को अरुणाचल प्रदेश, गोवा, मिजोरम और केंद्र शासित प्रदेश यानी एजीएमयूटी में मिला दिया गया है? देखिए इंग्लिश से क्वेश्चन समझते हैं। विच स्टेट और UT cadre IAS, IPS, IFS officers has been merged with that of Arunachal Pradesh, Goa, Mizoram and union territory. देखिए ये भी एक अलग से कैडर है, इसका नाम है एजीएमयूटी यानी Arunachal Pradesh, Goa, Mizoram and union territory. तो इसमें अब मिला दिया गया है जम्मू एंड कश्मीर के जो आईएएस, आईपीएस और आईएफएस ऑफिसर्स हैं। देखिए अब जो जम्मू कश्मीर कैडर के अधिकारी हैं ये अरुणाचल प्रदेश, गोवा, मिजोरम और किसी भी केंद्र शासित प्रदेश में तैनात किए जा सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स अगर आप किसी बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जैसे पीसीएस हो गया या फिर सिविल सर्विसेज हो गया, तो उसमें यहाँ से एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि ये वाली अधिसूचना किस मिनिस्ट्री द्वारा जारी की गई है। तो ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना कि ये अधिसूचना कि इसमें शामिल किया गया है, ये अधिसूचना जारी की गई है ministry of law and justice द्वारा। साथ ही आपको उसमें ये ऑप्शन भी मिल जाएगा कि ministry of personnel, public grievances and pensions, तो आप हो सकता है कि उस ऑप्शन को भी टिक कर दें अगर आपको मालूम ना हो। तो यहां पर सही आंसर होगा ministry of law and justice. निम्नलिखित में से कौन स्थानीय भारतीय भाषाओं में एक निःशुल्क इंटरनेशनलाइज्ड डोमेन नेम उपलब्ध कराएगा? तो ये कराएगा निक्सी। इसका फुल फॉर्म है national internet exchange of India, यानी आप एक निःशुल्क अंतर्राष्ट्रीय डोमेन नेम अपना ले सकते हैं, ठीक है। और ये आप किसी भी 22 ऑफिशियल इंडियन लैंग्वेजेस में ले सकते हैं। अगर हम इसकी बात करें national internet exchange of India की, तो ये एक नॉन प्रॉफिट कंपनी है जो कि इंडियन कंपनीज एक्ट 1956 की सेक्शन 25 के तहत बनी है। और इसका जो है, इसका ये काम है कि ये जो है सिटीजन्स को इंटरनेट टेक्नोलॉजीज के बारे में अवेयर करता है, उनको इंटरनेट टेक्नोलॉजीज प्रोवाइड कराता है।
सुमोना गुहा और तरुण छाबरा को किस देश ने अपने राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद में नियुक्त किया है? Which country has appointed Sumona Guha and Tarun Chhabra in its national security council? Options आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा USA, United States of America. इनके बारे में जान लेते हैं। देखिए, सुमोना गुहा इनको बनाया गया है senior director for South Asia और तरुण छाबरा इनको बनाया गया है senior director for technology and national security. Third point देखिए, शांति कलाथिल इनको बनाया गया है coordinator for democracy and human rights. ठीक है, जो जो बाइडन है ये आपको पता है कि अब हाल ही में ये प्रेसिडेंट की शपथ लेने वाले हैं और कमला हैरिस ये वाइस प्रेसिडेंट बनी है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की। इन दोनों से जुड़ा ये Current Affairs आप याद रखना कि Joe Biden and Kamala Harris को Times person of the year 2020 चुना गया है। निम्नलिखित में से किसने नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाएं प्रदान करने के लिए एनएचपीसी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं आईआरईडीए। आईआरईडीए इसकी फुल फॉर्म है India renewable energy development agency limited. तो इसने एनएचपीसी के साथ ये आ, साइन किया है। एनएचपीसी का मतलब है national hydro electric power corporation. साथ ही फ्रेंड्स, एनएचपीसी इसलिए भी हाल ही में न्यूज में रहा क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर में जम्मू एंड कश्मीर को पावर सरप्लस यूटी बनाने के लिए भी गवर्नमेंट ने एनएचपीसी के साथ करार किया है। तो दो एमयूज एमओयूज आपके एनएचपीसी से रिलेटेड हो गए, इनको आप नोट रखना। एक तो जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड और दूसरा भी आपका ये आईआरईडीए से रिलेटेड है। जो ये आईआरईडीए है यानी Indian renewable energy development agency limited, इसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में और ये एक मिनी रत्न कंपनी है। किस केंद्र शासित प्रदेश ने सतर्क नागरिक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया? Which union territory has launched Satark Nagrik mobile application? तो यहां पर सही आंसर होगा जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा और यहाँ की विंटर कैपिटल है जम्मू और समर कैपिटल है श्रीनगर। जम्मू कश्मीर से जुड़े अगर Current Affairs की बात करें तो यहाँ पर हाल ही में डीडीसी इलेक्शंस हुए थे जिसमें बीजेपी जो है सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के रूप में उभरी थी। और अगर हम ओवरऑल बात करें तो गुपकार अलायंस ने सबसे ज्यादा सीट्स यहाँ पर जीती थी। साथ ही friends, Jammu and Kashmir government ने नाफेड के साथ जो एक पैक्ट साइन किया है ताकि जो यहाँ का हॉर्टिकल्चर जो है, जो यहाँ की उपज है, उसको एक ग्लोबल मार्केट मिल सके। नाफेड का मतलब है national agriculture cooperation marketing federation of India. साथ ही फ्रेंड्स, यहाँ का एक अमर सिंह कॉलेज है श्रीनगर में, तो इसको एक यूनेस्को का अवार्ड भी मिला है कल्चरल हेरिटेज कंजर्वेशन के लिए। साथ ही फ्रेंड्स, यहाँ की जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा, इन्होंने यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ऑफिसर्स के लिए एक स्पैरो सिस्टम भी लॉन्च किया है। स्पैरो का मतलब है smart performance appraisal report recording online window.
साथ ही फ्रेंड्स आपको ये मालूम होगा कि अभी जम्मू एंड कश्मीर में उर्दू एंड इंग्लिश यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेजेस थी, तो हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने कश्मीरी, डोगरी और हिंदी को भी ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में ऐड कर दिया है। यानी अब पांच ऑफिशियल लैंग्वेजेस हो गई हैं, Kashmiri, Dogri, Hindi, Urdu and English. Loha Dongri जैव विविधता पार्क का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। तो इस पार्क का उद्घाटन किया गया है छत्तीसगढ़ की बीजापुर सिटी में और ये किया है छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल ने। छत्तीसगढ़ की अगर बात करें तो यहाँ की गवर्नर है अनुसुईया उइके और कैपिटल है रायपुर। अगर हम उन राज्यों की बात करें जहां 100 से ज़्यादा अर्बन लोकल बॉडीज हैं तो स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में छत्तीसगढ़ सबसे क्लीनेस्ट स्टेट है। साथ ही फ्रेंड्स हसदेव रिवर ये महानदी की लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है और हसदेव डैम भी छत्तीसगढ़ में ही है। साथ ही friends Aranya forest, Tirathgarh falls, Kanger Ghati national park, Kailash caves, Kutumsar caves, Achanakmar sanctuary and Udanti sanctuary ये सभी छत्तीसगढ़ में है और आपके स्टैटिक जीके के लिए काफी इंपॉर्टेंट हैं। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि चित्रकूट वाटरफॉल्स ये भी यहीं पर है और इसे नायग्रा फॉल्स ऑफ इंडिया भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ से जुड़े Current Affairs की बात करें तो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने हाल ही में tech for tribals scheme launch की है। साथ ही छत्तीसगढ़ सीएम ने हाल ही में गोधन न्याय योजना रूरल इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए लॉन्च की है। साथ ही ये भी आप याद रखना कि भारत का पहला एथेनॉल प्लांट जो कि पीपीपी मॉडल के तहत बनेगा ये भी छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट द्वारा बनाया जाएगा। साथ ही छत्तीसगढ़ सीएम ने इंदिरा वन मितान योजना को भी शुरू किया है। तो ये सभी Current Affairs हमने अपने प्रीवियस सेशंस में कवर किए हुए हैं, यहाँ पर आपको रिवीजन पर्पस के लिए बताए गए हैं। आईसीसी बोर्ड में बीसीसीआई का प्रतिनिधित्व कौन करेंगे? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए जय शाह। जय शाह जो हैं ये बीसीसीआई के सेक्रेटरी हैं। तो ये आपको बता दें कि आईसीसी इसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल और इसका हेडक्वार्टर्स है दुबई इन यूएई। तो आपको मालूम होगा कि जो बीसीसीआई के प्रेसिडेंट हैं सौरव गांगुली, इनको 2 जनवरी को हार्ट अटैक पड़ा, जिसकी वजह से ये इस आईसीसी बोर्ड की मीटिंग में शामिल नहीं हो पाएंगे। तो इनके बदले अब बीसीसीआई सेक्रेटरी जय शाह बीसीसीआई का प्रतिनिधित्व करेंगे। किस बैंक ने फिनटेक इनोवेशन सेंटर स्थापित करने के लिए आईआईटी कानपुर के साथ साझेदारी की है? तो यहां पर सही ऑप्शन होगा पंजाब नेशनल बैंक ने। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि पंजाब नेशनल बैंक में हाल ही में United Bank of India and Oriental Bank of Commerce इन दोनों का विलय हो गया है और इसी के साथ जो पीएनबी है ये second largest public sector bank Bharat का बन गया है एसबीआई के बाद। साथ ही इसके जो एमडी एंड सीईओ हैं इनका नाम है एस एस मल्लिकार्जुन राव और इसका हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली में।
साथ ही आप ये भी रखना, या भी ये भी याद रखना कि पंजाब नेशनल बैंक ने हाल ही में एक डिजिटल अपनाएं इस कैंपेन को भी लॉन्च किया है। साथ ही पंजाब नेशनल बैंक ने ग्राम संपर्क अभियान, जो कि एक फाइनेंशियल इंक्लूजन इनिशिएटिव है, इसको भी लॉन्च किया है। कौन सा देश भारत को कोविड 19 संकट से उभरने में समर्थन के लिए लगभग दो हज़ार उनहत्तर करोड़ रुपए की आधिकारिक विकास सहायता ऋण प्रदान करेगा? तो ये करेगा जापान। स्पेसिफिकली अगर बात करें तो जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी। तो अगर हम इस अमाउंट की बात करें तो यह है थर्टी थाउजेंड मिलियन जापानीज येन, जो कि हमारी करेंसी में बन जाता है दो हज़ार उनहत्तर करोड़ रुपीस। साथ ही इससे पहले जो जापान ने पैंतीस सौ करोड़ रुपए की असिस्टेंस भी भारत को प्रोवाइड कराने की बात कही है कोविड नाइनटीन से रिलेटेड। साथ ही जो ब्रिक्स बैंक है, जिसे न्यू डेवलपमेंट बैंक कहते हैं, इसने भी कोविड नाइनटीन से लड़ने के लिए भारत को वन बिलियन यूएस डॉलर का लोन प्रोवाइड कराया है। तो इस तरह के लोन्स काफी इंपॉर्टेंट रहते हैं आपके बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, तो इन्हें आप नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। सड़क सुरक्षा माह कब से कब तक मनाया जाएगा? तो ये मनाया जाएगा 18 जनवरी से 17 फरवरी 2021 तक। देखिए, अब तक रोड सेफ्टी वीक इसको मनाया जाता है 11 जनवरी से 17 जनवरी तक। तो अब जो ये ministry of transport and highways है, इसने रोड सेफ्टी वीक को अब हटा दिया है और इसके बदले अब रोड सेफ्टी मंथ मनाया जाएगा 18 जनवरी से 17 फरवरी तक। और नितिन गडकरी जो है, इनके पास ministry of transport and highways है। आईसीआरए रेटिंग के अनुसार वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की अनुमानित जीडीपी क्या है? तो यह है 10.1%। आईसीआरए की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर्स है गुरुग्राम में और ये एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है। फॉस्टिन अर्चेंस टोडेरा को हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C, Central African Republic. अंतर्राष्ट्रीय अखंड सम्मेलन एजुकॉन 2020 का उद्घाटन किसने किया? तो ये उद्घाटन किया है हमारे एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी ने। साथ ही इस एजुकॉन 2020 सम्मेलन का जो थीम रहा है ये रहा है envisioning education for transforming youth to restore global peace. और इस सम्मेलन का आयोजन किया गया है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब तथा ग्लोबल एजुकेशन रिसर्च एसोसिएशन द्वारा। माधव सिंह सोलंकी, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वह चार बार किस राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके थे? तो फ्रेंड्स, ये कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते थे और ये गुजरात के चार बार मुख्यमंत्री रह चुके थे। इसी के साथ ये former union external affairs minister भी रह चुके थे।
हाल ही में किस देश ने एक निर्देशित multi launch rocket system Fateh one का परीक्षण किया है? आंसर होगा पाकिस्तान। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, यहाँ के प्रेसिडेंट हैं आरिफ अलवी और कैपिटल है इस्लामाबाद। पाकिस्तान की अगर दो और हम अगर मिसाइल की बात करें तो राट सेकंड ये पाकिस्तान की क्रूज मिसाइल है। गजनबी जो कि एक surface to surface ballistic missile है, ये भी पाकिस्तान की है, ये एग्जाम में पूछी जाती है। फ्रेंड्स देखिए, ये वाला जो Current Affairs है ये तीन चार दिन पहले का है, लेकिन हमारे पास डेली के इतने Current Affairs हो जाते हैं कि हम सभी को एक साथ इंक्लूड नहीं कर सकते, क्योंकि अगर सभी को एक ही बारी में इंक्लूड करेंगे तो वीडियो 30 से 40 मिनट की बनेगी, जो कि आपके लिए सही नहीं है इतनी लंबी वीडियोस देखना। तो इसलिए कुछ क्वेश्चन हम अपने पास रख के रखते हैं जिन्हें कि अगले डे अगले दिन में हम इंसर्ट करते हैं या फिर उससे अगले दिन में इंसर्ट करते हैं। तो कई बार आप में से कोई एस्पिरेंट्स इस तरह का कमेंट कर देते हैं कि ये आज का Current Affairs नहीं है, क्योंकि हम शुरुआत इसी से करते हैं कि आज के Current Affairs देखेंगे, तो इसका मतलब आप समझ जाया करें, आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस बात को आप खुद से समझ जाया करें। आपको इस बात से मतलब होना चाहिए कि हमारे सब सभी चीज़ें कवर हो पा रही हैं कि नहीं हो पा रही हैं, कौन किस दिन का Current Affairs है ये आपके लिए ज़्यादा मायने नहीं रखता है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। सत्यपाल जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस पेशे से जुड़े थे? तो ये फ्रेंड्स काफ़ी फेमस फैशन डिजाइनर रहे हैं और इनका हाल ही में निधन हो गया है। साथ ही आप ये भी याद रखना, एक फ्रेंच फैशन डिजाइनर है पियर कार्डिन, इन्हीं का इनका भी हाल ही में निधन हुआ है। तो ये क्वेश्चन भी आपके लिए पूछा जा सकता है कि ये किस देश के थे। किस म्यूचुअल फंड ने पैसों को रोको मत अभियान शुरू किया है? तो ये अभियान शुरू किया है आईडीएफसी म्यूचुअल फंड ने। हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने विनियमित संस्थाओं पर निगरानी को मजबूत करने के लिए एक कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर सीओएस की स्थापना की है। इस सीओएस का नेतृत्व कौन करेंगे? तो इसका नेतृत्व करेंगे परेश सुखानकर। इसका नेतृत्व करेंगे एन एस विश्वनाथन। इसमें जो फ्रेंड्स सही ऑप्शन है वो ऑप्शन सी है, तो आप इसको सी वाला आंसर सही मान के चले, एन एस विश्वनाथन। साथ ही इसमें फाइव अदर मेंबर्स और रहेंगे, तो ये फाइव अदर मेंबर्स कौन रहेंगे ये भी आपके ऑप्शन में ही दिए गए हैं, अरिजीत बासु, एस रघुनाथ, परेश सुखांकर और इन्हीं के साथ दो और आप ऐड कर लीजिए, तथागत बंदोपाध्याय और सुब्रता सरकार। और साथ ही जो ये सीओएस बनाया गया है इसके डायरेक्टर रहेंगे रवि नारायण मिश्रा। तो इसका करेक्ट आंसर है option C, N S Viswanathan. राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण फाइव से प्रतिकूल निष्कर्षों की जांच करने के लिए तकनीकी विशेषज्ञ समूह का प्रमुख कौन होगा? देखिए, एक नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फाइव ये लॉन्च किया गया था, तो इससे जो भी विषम फाइंडिंग्स, जो भी विषम कंक्लूजन जो निकले हैं जो कि सही नहीं है, यानी कि एक देश के हिसाब से सही नहीं है, उनको उसमें सुधार होना चाहिए, तो उसको एग्जामिन करने के लिए ग्रुप बनाया गया है। तो इसकी जो अध्यक्षता होगी ये करेंगी प्रीति पंत, और ये समूह बनाया गया है ministry of health and family welfare द्वारा।
सीआईएसएफ के 28वें महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D, Subodh Kumar Jaiswal. CISF का मतलब है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। साथ ही आप ये भी याद रखना कि इंडियन आर्मी ने अपना पहला ह्यूमन राइट्स सेल बनाया है और इसको हेड करेंगे major general Gautam Chauhan. Who is the author of the book titled Right Under Your Nose? तो राइट अंडर योर नोज इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं आर गिरिधरन। किस मेट्रो ने डीआरडीओ के साथ अपने सभी मेट्रो स्टेशनों पर बायोडाइजेस्टर टेक्नोलॉजी स्थापित करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं महाराष्ट्र मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने। देखिए इसमें क्या है, जो महाराष्ट्र मेट्रो रेल है, जो जो भी इसका जो जनरेटेड सीवेज है तो इसको ये रीयूज करेंगे क्लीनिंग पर्पसेस के लिए। तो इसी के लिए जो डीआरडीओ की जो एक टेक्निक है बायोडाइजेस्टर टेक्नोलॉजी एमके सेकंड इसका पूरा नाम है, तो इसको यहाँ पर डेवलप किया जाएगा। डीआरडीओ यानी defence research and development organisation, 1958 में इसकी स्थापना की गई थी और इसके चेयरमैन है जी सतीश रेड्डी। साथ ही आप ये भी रख, याद रखना कि नॉर्थ इंडिया में जो है पहला मेट्रो स्टेशन खुला है जहां पर कि सभी के सभी ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लोग कार्य करेंगे। तो यह है नोएडा का सेक्टर 50 मेट्रो स्टेशन और इस मेट्रो स्टेशन को नाम दिया गया है प्राइड स्टेशन। ये हाल ही का करंट अफेयर है। इसमें जो भी रिक्रूटमेंट होगा उसमें सभी ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लोग शामिल रहेंगे। तो यह है नोएडा सेक्टर 50 मेट्रो स्टेशन। तो यह है आज का आखिरी क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किसने पॉडकास्टिंग ऐप ब्रेकर का अधिग्रहण किया है, यानी उसको एक्वायर किया है? तो ये किया है ट्विटर ने। अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. What is the capital of Kazakhstan? Nur Sultan. What is the currency of Azerbaijan? Azerbaijani manat. What is the full form of PPE kit? Personal protective equipment. Who is the Union Ministry of Parliamentary Affairs? Pralhad Joshi. Which state recently organised cherry blossom Mao festival? तो ये किया है मणिपुर ने। देखिए माओ जो है इस इसके आगे माओ लगाया गया है, तो माओ जो है ये यहाँ पर एक डिस्ट्रिक्ट है, उसके अंदर एक टाउन है, तो इसलिए चेरी ब्लॉसम माओ ये मणिपुर में जो है ऑर्गेनाइज किया गया है। और जिन्होंने इसका आंसर मेघालय दिया है वो भी एक तरह से सही है कि चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल जो है मेघालय में मनाया जाता है। बिंदु सागर झील कहाँ स्थित है? तो ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। तो बिंदु सागर झील उड़ीसा में है। ये इसलिए खबरों में है क्योंकि उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक ने बिंदु सागर क्लीनिंग प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है।
साथ ही उड़ीसा की अगर बात करें तो उड़ीसा के गवर्नर हैं गणेशी लाल और यहाँ की कैपिटल है Bhubaneswar. Simlipal national park, Satkosia tiger reserve, Chandaka elephant sanctuary, Gahirmatha beach in Bhitarkanika, Chilika lake, central rice research institute जो कि कटक में है, Biju Patnaik airport, doctor Abdul Kalam island, Dhamra port, integrated test range Chandipur, Jagannath temple, Lingaraj temple और कोणार्क सन टेम्पल जो कि उन्नीस सौ चौरासी में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी बना, ये सभी उड़ीसा में है। तो ये सभी आपके स्टैटिक जीके को कवर करता है, इन सभी को आप नोट कर लीजिएगा। साथ ही अगर उड़ीसा से जुड़े Current Affairs की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में Indian Institute of Management Sambalpur इसके परमानेंट कैंपस की आधारशिला रखी है। साथ ही उड़ीसा ने हाल ही में S T S C hostels में बेसिक सर्विसेज प्रोवाइड कराने के लिए मिशन सुविद्या इसको लॉन्च किया है। साथ ही उड़ीसा ने सैनिटेशन वर्कर्स के लिए गरिमा वेलफेयर स्कीम को लॉन्च किया है। साथ ही उड़ीसा सीएम ने हाल ही में एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है जिसका नाम है सुमंगल। उड़ीसा ने हाल ही में परिश्रम इस पोर्टल को भी लॉन्च किया है और उड़ीसा गवर्नमेंट ने सुजल मिशन इसको भी लॉन्च किया है। साथ ही उड़ीसा गवर्नमेंट ने यूनिसेफ के साथ मिलकर स्टूडेंट्स के लिए कैरियर पोर्टल भी लॉन्च किया है। और इंडिया का लार्जेस्ट हॉकी स्टेडियम ये उड़ीसा के राउरकेला में बनेगा और आपको ये मालूम होना चाहिए कि 2023 का जो हॉकी वर्ल्ड कप है ये उड़ीसा ही होस्ट करने वाला है। साथ ही उड़ीसा गवर्नमेंट जो भी कोविड कोविड नाइन्टीन वॉरियर रहे हैं जिन्होंने इसमें अपना बलिदान दे दिया इसके कारण, इस वायरस के कारण, तो उनकी याद में एक मेमोरियल भी बनाएगा। साथ ही उड़ीसा गवर्नमेंट ने मिशन जीरो एफ इसको भी लॉन्च किया है जिसका मकसद यह है कि जो हाई स्कूल में बच्चे हैं उनका पास रेट बढ़ सके। साथ ही उड़ीसा ने हाल ही में बेरहमपुर में रामलिंगेश्वर पार्क इसको भी इनॉग्रेट किया है। साथ ही फ्रेंड 2020 में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स इसका पहला एडिशन जो हुआ है ये उड़ीसा के भुवनेश्वर शहर में हुआ है। साथ ही इंडिया का फर्स्ट फायर पार्क ये भुवनेश्वर पार्क में बनाया गया है, ये भुवनेश्वर में बनाया गया है, उड़ीसा के भुवनेश्वर में। किस राज्य ने अमरेली जिले में एक नया बक्सरा प्रांत बनाने का निर्णय लिया है? तो ये लिया है गुजरात ने। गुजरात के सीएम है विजय रूपानी। साथ ही अगर गुजरात से जुड़े Current Affairs की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात में फार्मर्स के लिए किसान सूर्योदय योजना को भी लॉन्च किया है। साथ ही यहाँ पर गिरनार रोपवे इसको भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में उद्घाटन किया था। साथ ही फ्रेंड्स गुजरात ने एक फार्मर्स के लिए एक compensate crop loss compensate scheme भी लॉन्च की है, इसका नाम है मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना। ये काफी इंपॉर्टेंट है, एक एग्जाम अभी हुआ था उसमें पूछी भी गई थी। साथ ही गुजरात गवर्नमेंट ने हाल ही में मुख्यमंत्री महिला कल्याण स्कीम इसको भी लॉन्च किया है।
किस राज्य सरकार ने शिक्षकों और छात्रों की अंग्रेजी दक्षता में सुधार करने के लिए कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के सीएम है वाईएसआर जगन मोहन रेड्डी, यहाँ के गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंदन और यहाँ की कैपिटल है अमरावती। आंध्र प्रदेश से जुड़े Current Affairs की बात करें तो यहाँ की गवर्नमेंट ने हाल ही में विमेन पैसेंजर्स की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के लिए अभयम प्रोजेक्ट इसको लॉन्च किया है। साथ ही जगन जीवा क्रांति स्कीम भी यहाँ पर लॉन्च की गई है। और आंध्र प्रदेश सीएम ने हाल ही में तुंगभद्रा पुष्करम इसको भी लॉन्च किया है। साथ ही आंध्र प्रदेश सीएम ने हाल ही में फर्स्ट दिशा पुलिस स्टेशन इसको भी लॉन्च किया है। साथ ही आंध्र प्रदेश सीएम ने हाल ही में पेद पेदालंदरी की इलू इस प्रोग्राम को भी लॉन्च किया है, जो कि एक हाउसिंग प्रोजेक्ट है। साथ ही आंध्र प्रदेश ने हाल ही में बापू म्यूजियम इसको भी इनोग्रेट किया है विजयवाड़ा शहर में। साथ ही आंध्र प्रदेश ने हाल ही में वाईएसआर चेतुआ स्कीम इसको भी लॉन्च किया है। इसका मकसद है विमेन एम्पावरमेंट। सशस्त्र बल पूर्व सैनिक दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है, यानी आर्म्ड फोर्सेज वेटरन्स डे किस दिन मनाया जाता है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा 14 जनवरी को यह मनाया जाता है। ये किस लिए मनाया जाता है? ये इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इस दिन यानी 14 जनवरी 1953 को हमारे देश के पहले commander in chief field marshal K M Cariappa retire हुए थे, इसलिए इनकी याद में ये दिन मनाया जाता है। भारत ने किस राज्य में अपना लिथियम भंडार पाया है? तो हाल ही में कर्नाटक राज्य के मांड्या डिस्ट्रिक्ट में भारत को लिथियम रिजर्व मिला है। कर्नाटक की बात करें तो यहाँ के सीएम है बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर है वाजूभाई वाला और कैपिटल है बेंगलुरु। आगे बढ़ते हैं। क्वांटम कंप्यूटिंग में अनुसंधान के लिए तेल अवीव विश्वविद्यालय जो कि इजराइल में है, इसके साथ किस कंपनी ने एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं विप्रो ने। साथ ही अगर विप्रो की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। और विप्रो से जुड़े अगर Current Affairs की बात करें तो विप्रो ने हाल ही में बेल्जियम की एक कंपनी है फोरसी, तो इसको भी बाय करने का एक पैक्ट साइन किया था। साथ ही विप्रो जो है ये मेट्रो एजी इसका जो IT unit है इसको भी एक्वायर करने वाली है और ये डील रहेगी 700 मिलियन यूएस डॉलर की। साथ ही विप्रो ने जो आपका ये है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, तो इसके जो three D printing aircraft parts बनाने का भी इसके साथ एमओयू साइन किया है। साथ ही फ्रेंड्स इसने विप्रो ने हाल ही में एक्सिमियस डिजाइन, ये एक कंपनी है, IT company है, इसको भी एक्वायर करने की बात कही है। तो ये चारों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनमें इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो फ्रेंड्स भारत की रैंक है पिचासी और इस इंडेक्स को टॉप किया है जापान ने और इसमें सबसे लास्ट में रहा है सीरिया, जिसकी, जिसका कि पासपोर्ट स्कोर रहा है 29।
केंद्र सरकार ने हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में 144 मेगावाट की आठ जल विद्युत परियोजनाओं को मंजूरी दी है? तो ये दी गई है लद्दाख में, और ये परियोजनाएं आएंगी इंडस रिवर पर और इसकी ट्रिब्यूटरीज जो हैं। तो फ्रेंड्स ये सभी प्रोजेक्ट्स हैं, देखिए इनके नाम पूछे जा सकते हैं कि किस रिवर पर बनेंगे या फिर किस राज्य या किस यूटी पर बनेंगे। जैसे आप इसमें देखिए रतन नाग हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, तो ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है आपको। तो इन सभी प्रोजेक्ट्स को आप देख लेना, नोट कर लेना। साथ ही अगर लद्दाख की बात करें तो 31 अक्टूबर 2019 को ये एज अ यूनियन टेरिटरी अस्तित्व में आया और यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं राधा कृष्ण माथुर और यहाँ पर दो डिस्ट्रिक्ट हैं, लेह एंड कारगिल। साथ ही फ्रेंड्स अगर हम लद्दाख के बारे में थोड़ी सी जानकारी पाएं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ का जो हाईएस्ट इनहेबिटेड रीजन है इसका नाम है रंगदुम और ये लद्दाख की सुरु वैली में है। तो एक तो आपको ये मालूम चल गया यहाँ पर कि सुरु वैली लद्दाख में है। साथ ही फ्रेंड्स मॉस्को वैली चुसुल जो कि अभी न्यूज़ में भी रहा है, Pangong lake, Tso Moriri, magnet hill और जोजिला पास ये लद्दाख में है। साथ ही चेवांग नोरफेल, इन्हें ये एक सिविल इंजीनियर हैं, इन्हें ग्लेशियर मैन के नाम से जाना जाता है। साथ ही Hemis high altitude national park, Hemis monastery, Shanti Stupa, Thiksey monastery ये सभी लद्दाख में है। और आपको ये मालूम होना चाहिए कि लद्दाख की तरफ से केवल एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुना जाता है लोकसभा के लिए, और इस वक्त जो है ये है बीजेपी के जामयांग शेरिंग नामग्याल। साथ ही friends national research institute for Sowa Rigpa ये लेह में है। और द्रास जो कि वर्ल्ड का सेकंड कोल्डेस्ट इनहेबिटेड प्लेस है ये भी लद्दाख में है। साथ ही सिंधु दर्शन फेस्टिवल ये भी लद्दाख में मनाया जाता है। साथ ही आप ये भी याद रखना कि हाल ही में Zanskar winter sports and youth festival ये भी लद्दाख में ही हो रहे हैं, तो क्वेश्चन आ सकता है इसमें आपको अगर जम्मू एंड कश्मीर ऑप्शन मिले तो वहां पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आंसर होगा लद्दाख। साथ ही फ्रेंड्स हाल ही में लद्दाख का जो सोकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स है इसको रामसर साइट में ऐड किया गया है, ये हमने अपने एक करंट अफेयर सेशन में भी ऐड किया था। गंभीर रूप से लुप्तप्राय सूची में रखा गया काराकल केवल कहाँ पाया जाता है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और इसमें करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी गुजरात और राजस्थान ये दोनों में पाया जाता है। और हाल ही में भारत सरकार ने इसको क्रिटिकली इंडेंजर्ड लिस्ट में शामिल किया है। आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली? तो आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं अरूप कुमार गोस्वामी। अगर हम हाल ही के जो न्यूली अपॉइंटेड चीफ जस्टिसेस की बात करें तो देखिए जस्टिस एस मुरलीधर ये उड़ीसा हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बनाए गए हैं। जस्टिस आर एस चौहान ये उत्तराखंड हाईकोर्ट के बनाए गए हैं। रवि मालीमत ये हिमाचल हाईकोर्ट के बनाए गए हैं। पंकज मिथल ये जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख कोर्ट के बनाए गए हैं।
जस्टिस हिमा कोहली ये फर्स्ट वुमन चीफ जस्टिस बनी है तेलंगाना हाई कोर्ट की, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। साथ ही मोहम्मद रफीक, इनको मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया है। और सुधांशु धूलिया, इनको गुवाहाटी हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया है। तो ये सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इनको आप याद रखना। क्लेयर पोलोसाक जो हाल ही में पुरुषों के टेस्ट मैच में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अधिकारी बनी, ये किस देश से हैं? तो ये है फ्रेंड्स ऑस्ट्रेलिया से। और अभी ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच जो थर्ड टेस्ट मैच हुआ है तो उसमें इन्होंने, इसमें इन्होंने जो है फर्स्ट वुमेन मैच अंपायर की भूमिका इन्होंने निभाई है। साथ ही फ्रेंड्स ये भी आप याद रखना कि जीएस लक्ष्मी ये जो हैं फर्स्ट फीमेल हैं जिन्होंने मेंस ओडीआई मैच में रेफरी की भूमिका निभाई है। तो रेफरी और अंपायर में अंतर होता है, ये आप याद रखना। और जो ये क्वेश्चन में है क्लेयर पोलोसाक, तो फ्रेंड्स इन्होंने पहले भी इस तरह की एक भूमिका निभाई है जब ये फर्स्ट फीमेल अंपायर बनी थी मेंस ओडीआई में अंपायरिंग करने वाली, तो ये अंपायर बनी थी। और जो जीएस लक्ष्मी है ये रेफरी बनी थी, तो दोनों में अंतर होता है। क्रॉनिकल ऑफ द फिलोंथ्रोपी द्वारा जारी की गई 2020 शीर्ष दान की वार्षिक सूची में सबसे शीर्ष पर कौन रहा? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा इसमें ऑप्शन बी, अमेजॉन के CEO and founder Jeff Bezos. इन्होंने फ्रेंड्स क्लाइमेट चेंज के लिए जो है 10 बिलियन यूएस डॉलर डोनेट किए हैं। कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए अधिकार प्राप्त समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन को इंग्लिश में भी देख लेते हैं। Who has been appointed as the chairperson of an empowered committee for COVID nineteen vaccine? तो ये बनाए गए हैं आर एस शर्मा। निम्नलिखित में से किसने बैंक रहित सेगमेंट में वित्तीय समावेश को बढ़ावा देने के लिए इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक के साथ साझेदारी की है? यानी which of the following has partnered with India Post Payments Bank to promote financial inclusion among unbanked segments? तो ये किया गया है एफएसएस के साथ, यानी फाइनेंशियल सॉफ्टवेयर एंड सिस्टम्स के साथ। और फ्रेंड्स जब बात हो रही है इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक की, तो आपको ये भी याद रखना जरूरी है कि इसके नए सीईओ एंड एमडी बनाए गए हैं जे वेंकटरामू। जे वेंकटरामू। निम्नलिखित में से किसने anti doping education and learning platform यानी एडल लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है वाडा ने, यानी वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, और इसका हेडक्वार्टर है कनाडा के मॉन्ट्रियल में। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड और किस बैंक ने सह ब्रांडेड यानी को ब्रांडेड संपर्क रहित यानी कॉन्टैक्टलेस रुपए डेबिट कार्ड लॉन्च किया है? तो ये किया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ मिलकर। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के चेयरमैन है दिनेश कुमार खारा और इंडियन ऑयल के चेयरमैन है श्रीकांत माधव वैद्य।
आगे बढ़ते हैं। फोन पे ने अपने प्लेटफॉर्म पर निम्नलिखित में से किसके साथ मिलकर term life insurance plan launch किए? तो ये लॉन्च किए हैं आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस के साथ। तो जब बात हो रही है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस की, तो आपको ये भी याद रखना जरूरी है कि आरबीएल बैंक और आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ, इन दोनों ने एक बैंक इंश्योरेंस पार्टनरशिप भी हाल ही में साइन की है। देखिए, बैंक इंश्योरेंस का मतलब क्या होता है कि जब भी इस कोई बैंक या फिर कोई इंश्योरेंस कंपनी दोनों इस तरह का पैक्ट साइन करती हैं, तो जो इंश्योरेंस कंपनी के जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं, जो भी उनकी बीमा पॉलिसीज होती हैं, उनको जो बैंक है वो अपने ग्राहकों को बेचता है, उनको ऑफर करता है। तो इसमें दोनों का ही फायदा होता है। तो जितना अच्छा बैंक होगा, जितना उस पर ट्रस्ट होगा, तो उतना ही कस्टमर उस पर विश्वास करेंगे और पॉलिसीज खरीदेंगे। तो इसको बोलते हैं bank assurance. All India gem and jewellery and jewellery domestic council के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है आशीष पेठे को, और इसके जो वाइस चेयरमैन हैं ये बनाए गए हैं संयम मेहरा। तो याद रखना, all India gem and jewel and jewellery domestic council GJC। भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में वसंत दादा नगरी सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है। इस बैंक का मुख्यालय महाराष्ट्र के किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ऑप्शन डी। तो यह बैंक महाराष्ट्र के उस्मानाबाद जिले में स्थित है। आरबीआई ने कहा है कि बैंक अपनी मौजूदा वित्तीय स्थिति के हिसाब से अभी के जमाकर्ताओं का पूरा पैसा वापस नहीं कर पाएगा, इसी कारण इसका लाइसेंस रद्द कर दिया गया है। बात करें अगर हाल ही में आरबीआई ने जिन बैंक्स का लाइसेंस रद्द किया है, तो Karad Janata Sahakari bank limited, Subhadra local area bank and CKP cooperative bank, ये तीनों बैंक महाराष्ट्र में स्थित हैं और तीनों के लाइसेंस रद्द कर दिए गए हैं। तो इन तीनों बैंक्स को आप अपने नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने इंजीनियरिंग कॉलेजों में प्रवेश के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा यानी जेईई की तैयारी कर रहे छात्र छात्राओं की मदद के लिए भारत में एक अकादमी शुरू की है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा इसमें ऑप्शन सी, अमेजॉन इंडिया ने ये अमेजॉन एकेडमी नाम से एक एकेडमी शुरू की है। ये एक ऑनलाइन एकेडमी होगी और इसमें ऑनलाइन लेक्चर्स, असेसमेंट्स ये सभी प्रोवाइड कराए जाएंगे। और इस ऐप का जो जो ये अमेजॉन एकेडमी है, इसका बीटा वर्जन प्ले स्टोर से इंस्टॉल किया जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय खुफिया एजेंसी सीआईए यानी सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, विलियम बर्न्स। तो जो ये सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी है ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की एक खुफिया एजेंसी है, ये आपको पता होना चाहिए।
तो साथ ही फ्रेंड्स ये भी आप देखिए कि यूनाइटेड स्टेट के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडन ने अपनी एडमिनिस्ट्रेशन में जिन भारतीय अमेरिकी लोगों को नॉमिनेट किया है, ये उनकी लिस्ट है। आप स्क्रीनशॉट यहाँ से जरूर ले लीजिए। इनमें चार पांच नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि तीसरे नंबर पे आप देखिए वनीता गुप्ता, इन्हें एसोसिएट अटॉर्नी जनरल नियुक्त किया गया है। अली जैदी, इन्हें नेशनल क्लाइमेट एडवाइजर नियुक्त किया गया है। तरुण छाबरा, ये senior director for technology and national security हैं। सुमोना गुहा, ये senior director for South Asia नियुक्त किया गया है। सबरीना सिंह, ये काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए, deputy press secretary office of the vice president इनको नियुक्त किया गया है। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपके एग्जाम में यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। किस बैंक ने स्वयं सहायता समूहों यानी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को कार्यशील पूंजी प्रदान करने के लिए नैप फाउंडेशन के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D, Central Bank of India. Central Bank of India का हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके एमडी एंड सीईओ हैं पल्लव मोहापात्रा। किस देश ने अपना सबसे बड़ा तटीय रक्षा अभ्यास सी विजिल 21 शुरू किया है? तो इसका सही आंसर होगा इंडिया। तो फ्रेंड्स भारत ने सी विजिल 21, ये एक कोस्टल डिफेंस एक्सरसाइज है, इसका सेकंड एडिशन हाल ही में शुरू किया है और इसमें जो है भारत अपने 13 कोस्टल स्टेट्स एंड यूटीज शामिल इसमें करेगा और देश की जो 7516 किलोमीटर लंबी कोस्ट लाइन है वो भी इसमें कवर की जाएगी। The population myth, Islam, family planning and politics in India, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो एस वाई कुरैशी यानी शहाबुद्दीन याकूब कुरैशी, ये भारत के पूर्व चीफ इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं, तो इन्होंने ये पुस्तक लिखी है। किस देश ने बायोडाइवर्सिटी के लिए वन प्लेनेट समिट का आयोजन किया? तो ये आयोजन किया गया फ्रांस द्वारा in cooperation with the United Nations and the World Bank. तो इसमें वही है कि बायोडाइवर्सिटी को कैसे कंजर्व कर किया जा सके, इसके बारे में चर्चा की गई है। डॉक्टर नजमा हेपतुल्ला, जिन्होंने हाल ही में लेफ्टिनेंट जनरल कोनस हिमालय सिंह द्वारा लिखित making of a general a Himalayan echo नामक पुस्तक जारी की, ये किस राज्य की राज्यपाल हैं? तो करेक्ट आंसर होगा इसमें ऑप्शन सी, नजमा हेपतुल्ला मणिपुर राज्य की राज्यपाल है और यहाँ के सीएम है एन बीरेन सिंह और कैपिटल है इम्फाल। तो ये क्वेश्चन इस तरह से भी बन सकता है कि आपको बुक दे दिया जाए making of a general a Himalayan echo, ये पुस्तक किसने ऑथर की है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तीन तरह से क्वेश्चन यहाँ पर बन सकते हैं। निम्नलिखित में से किस पहाड़ी को हाल ही में तितली सुपर हॉट स्पॉट के रूप में मान्यता दी गई है, यानी बटरफ्लाई सुपर हॉट स्पॉट के रूप में रिकॉग्नाइज किया गया है? तो चार आपके सामने ऑप्शंस हैं और इनमें सही आंसर होगा ऑप्शन डी, सिरुवनी हिल्स। तो यहां से आप देख सकते हैं कि ये तमिलनाडु के कोयम्बटूर में है।
निम्नलिखित में से किसे टेस्ला इंडिया के निदेशक के रूप में नियुक्त नहीं किया गया है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में पूछा गया है, ये निगेटिव क्वेश्चन है कि इस किसको नियुक्त नहीं किया गया है। तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, तीन को नियुक्त किया गया है लेकिन एक जो है वो हमारा गलत ऑप्शन है। तो जो गलत ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी, मल्लिका श्रीनिवासन। इनको टेस्ला इंडिया का डायरेक्टर नियुक्त नहीं किया गया है। बाकी जो है वैभव तनेजा, डेविड जॉन फिंस्टीन और वेंकटरंगम श्रीराम, ये तीनों ही टेस्ला के डायरेक्टर बनाए गए हैं। तो आपको तो मालूम होगा कि टेस्ला ने जो है बेंगलुरु में खुद का एक research and development centre setup किया है। इसी के इसी के साथ भारत में अपनी एंट्री भी कर दी है और एक लाख रुपए पेड अप कैपिटल के साथ इसने ये शुरुआत की है। फ्रेंड्स बात करें टेस्ला के बारे में तो टेस्ला जो है 2003 में स्थापित की गई थी। ये एक अमेरिकन इलेक्ट्रिक व्हीकल कंपनी है और इसका हेडक्वार्टर है पालो ऑल्टो इन कैलिफोर्निया। और ये इलेक्ट्रिक कार्स बनाती है और फ्रेंड्स सोलर पैनल्स भी बनाती है, सोलर रूफ टाइल्स इसका भी प्रोडक्शन करती है। इसके सीईओ हैं एलोन मस्क और याद रखना कि एलोन मस्क जो है साउथ अफ्रीका, यहाँ पर ये जन्म इनका हुआ था। महिला उद्यमिता मंच को बढ़ावा देने के लिए फ्लिपकार्ट ने निम्नलिखित में से किसके साथ सहयोग किया है? तो आंसर होगा ऑप्शन बी, नीति आयोग के साथ सहयोग किया है। नीति आयोग की बात करें तो इसके चेयरपर्सन देश के प्राइम मिनिस्टर होते हैं जो कि अभी नरेंद्र मोदी हैं। वाइस चेयरपर्सन है राजीव कुमार, सीईओ है अमिताभ कांत और 1 जनवरी 2015 को इसकी स्थापना की गई थी प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करके। डिजिटल ऋण देने में धोखाधड़ी को नियंत्रित करने के लिए आरबीआई द्वारा गठित छह सदस्यीय कार्य समूह का प्रमुख कौन होगा? Who will head a six member working group set up by RBI to regulate digital lending frauds? So चार ऑप्शन आपके सामने हैं, सही आंसर होगा ऑप्शन डी, जयंत कुमार दास। तो छह लोगों की यह कमेटी बनाई गई है, इसमें जयंत कुमार दास हैं, अजय कुमार चौधरी हैं, पी वासुदेवन हैं, मनोरंजन मिश्रा हैं, साथ ही इसमें विक्रम मेहता हैं और राहुल शशि हैं। तो ये छह सदस्यीय कमेटी है। बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण यानी आईआरडीएआई द्वारा गठित स्वास्थ्य बीमा सलाहकार समिति का प्रमुख कौन होगा? आईआरडीएआई, इसकी फुल फॉर्म होती है insurance regulatory and development authority. तो फ्रेंड्स कौन होगा? आंसर होगा इसमें ऑप्शन डी, सुभाष चंद्र कुंटिया। तो देखिए इसमें एक आ गया है कि आईआरडीएआई के जो चेयरपर्सन होंगे वो इस कमेटी के हेड होंगे। तो आईआरडीएआई के चेयरपर्सन है सुभाष चंद्र खुंटिया और यही इसके चेयरपर्सन रहने वाले हैं। बाकी सदस्य के नाम भी आप यहाँ से देख सकते हैं, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। और फ्रेंड्स ये आपको मैंने बता दिया कि I R D I, I R D A I के चेयरमैन है सुभाष चंद्र खुंटिया। आगे बढ़ते हैं। प्रसिद्ध लेखक वेद मेहता जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये किस पत्रिका से जुड़े हुए थे? तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। तो एक काफी प्रसिद्ध लेखक रहे हैं, इंडियन अमेरिकन नॉवलिस्ट हैं वेद मेहता, और ये the new yorker इस पत्रिका में लिखते थे।
प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता डी प्रकाश राव, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस पुरस्कार के प्राप्तकर्ता रहे हैं? तो फ्रेंड्स इन्हें जो है पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है और इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो ये सामाजिक कार्यकर्ता रहे। तो ऐसे ही पूछा जा सकता है कि ये किस फील्ड से जुड़े थे, तो ये सोशल एक्टिविस्ट रहे हैं। अब देखते हैं आज का अंतिम question, French order of merit से किसे सम्मानित किया गया है? तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो ये किया गया है रोहिणी गोडबोले को। तो सम्मान का नाम है ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट, जिसको हम बोलते हैं फ्रेंच ऑर्डर ऑफ मेरिट। तो इससे इन्हें सम्मानित किया गया है। ये एक भौतिक वैज्ञानिक हैं और इनको पद्मश्री भी मिला हुआ है। तो फिलहाल जो है ये भारतीय विज्ञान संस्थान में centre for high energy physics में प्रोफेसर हैं, जो कि बेंगलुरु में है। यहाँ पर ये प्रोफेसर हैं। किस देश ने जॉयश्री दास वर्मा को भारत के उत्तर पूर्व में मानद कौंसल के रूप में नियुक्त किया है? आंसर होगा इजराइल। तो भारत के नॉर्थ ईस्ट यानी पूर्वोत्तर राज्यों में अपनी उपस्थिति और सहयोग बढ़ाने के लिए भारत में इजराइल के दूतावास ने जॉयश्री दास वर्मा को मानद कौंसल के रूप में नियुक्त किया है, जो आसाम से नेतृत्व करेंगी। साथ ही अगर इजराइल से जुड़े Current Affairs की बात करें तो आसाम के सीएम सर्बानंद सोनोवाल ने आसाम के क्षेत्रीय जगह पर Indo Israeli centre of excellence for vegetables protected cultivation इसकी आधारशिला रखी है। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि कभी-कभी इस तरह का क्वेश्चन भी पूछा जा, जा, जाता है कि किस देश में हाल ही में चार दो साल के अंदर अंदर चौथा इलेक्शन होने जा रहा है। जो हमारे जो हम जो हमारे फ्रेंडली नेशंस हैं इनसे जुड़े हुए Current Affairs एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो याद रखना ये है इसराइल। तो यहाँ पर अब मार्च में फिर से इलेक्शन होने जाएंगे और ये दो साल के अंदर अंदर फोर्थ इलेक्शंस होंगे। साथ ही फ्रेंड्स इंडिया जो है इसराइल से स्पाइस बॉम्ब्स ये भी खरीदेगी। अब थोड़ा इसराइल के बारे में जान लेते हैं। तो इसराइल के एम्बेसडर कौन है इंडिया में? ये है डॉक्टर रोन मालका। और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं रियोविन रिवलिन। प्राइम मिनिस्टर हैं इसराइल के बेंजामिन नेतन्याहू। यहाँ की कैपिटल है जेरूसलम, करेंसी है इजरायली शेकिल और यहाँ की पार्लियामेंट को बोला जाता है नेसेट और यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है हिब्रू। फ्रेंड्स ये टर्म आप याद रखना तोरा। तो जो जूइस बाइबल है इसका जो फर्स्ट पार्ट है इसको तोरा बोलते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि तोरा किस धर्म से संबंधित है या किस लोग किन लोगों से संबंधित है, तो आंसर होगा ज्यूस। साथ ही फ्रेंड्स सिनागोग, ये आपके इंग्लिश में अगर आप देखें एसएससी के आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाकर देखना, उसमें सिनागोग पूछा गया है कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में पूछा गया है कि ये किस धर्म से रिलेटेड है। तो जो जूइश पीपल होते हैं तो इनका जो वर्शिप प्लेस होता है या फिर अपने धार्मिक स्टडी जो प्लेसेस होते हैं धार्मिक अध्ययन का, उसे बोला जाता है सिनागोग।
यह है फ्रेंड्स इजराइल का मैप। तो देखिए इजराइल जो है Lebanon, Syria, Jordan, West Bank, Gaza Strip और इजिप्ट के साथ अपना लैंड शेयर करती है। देखिए अब यहाँ पर आप जल्दी से देख लेते हैं थोड़ा बहुत इजराइल के बारे में। यह है जॉर्डन रिवर जो आपको ब्लू दिख रही है, यहाँ पर जॉर्डन रिवर है और ये है वेस्ट बैंक। तो वेस्ट बैंक का ज़्यादातर एरिया इजराइल के अंडर में है और बाकी का जो है ये पैलेस्टाइन के अंदर में है। कई बार आप देखेंगे जो भी पूरा मुद्दा चलता रहता है, जो झड़प होती रहती है, ये इसी कारण ज़्यादातर होती रहती है वेस्ट बैंक के कारण। और यहीं जॉर्डन रिवर्स के नीचे है डेड सी, तो याद रखना डेड सी यहीं पर है। और ये है फ्रेंड्स गाजा स्ट्रिप, ये भी काफ़ी विवादित एरिया रहता है। और जो ये गाजा स्ट्रिप है यहाँ पर हमास संगठन रूल करता है। अगर आप किसी अच्छे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अच्छे मतलब कि किसी हाई लेवल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे पीसीएस या फिर आईबी में भी इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इजराइल का बॉर्डर पूछ लिया जाता है या फिर गाजा स्ट्रिप और ये वेस्ट बैंक को वेस्ट बैंक के बारे में भी पूछ लिया जाता है। तो आप इन सभी लोकेशंस को याद रखना। साथ ही फ्रेंड्स सिक्स डे वॉर, ये वर्ल्ड हिस्ट्री में क्वेश्चन बनता है कि सिक्स डे वॉर कब कब लड़ा गया था। तो ये 5 जून से और 10 जून 1967 के बीच हुआ था। और इसमें जो है इजराइल और इजराइल के अगेंस्ट थे जॉर्डन, सीरिया और इजिप्ट। तो इन देशों में ये लड़ाई हुई थी, एक साइड इजराइल और दूसरी side Jordan, Syria and Egypt. साथ ही फ्रेंड्स निगेव डिजर्ट, ये याद रखना ये है इजराइल में। आगे बढ़ते हैं, किस उच्च न्यायालय ने एक ट्रांसजेंडर व्यक्ति को महिला श्रेणी में ग्राम पंचायत चुनाव लड़ने की अनुमति दी है? तो ये दी है बॉम्बे हाई कोर्ट ने। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि इंडिया का पहला ट्रांसजेंडर चिल्ड्रंस होम्स ये बेंगलुरु में बनेगा। और शाइन सोनी ये 2020 में इंडियाज मिस ट्रांस क्वीन इसका खिताब इन्होंने जीता है। साथ ही इंडिया की पहली यूनिवर्सिटी जो कि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए बनेगी, ये बनेगी उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में। और फ्रेंड्स भारत का जो पहला जेंडर पार्क है ये केरला में है। साथ ही फ्रेंड्स एक करंट अफेयर काफ़ी चर्चा में रहा कि जो न्यूजीलैंड में हाल ही में इलेक्शन हुए थे, तो इसके बाद यहाँ पर सबसे ज़्यादा रेनबो एमपीज नियुक्त किए गए हैं। तो अब जो है पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा रेनबो एमपीज ये न्यूजीलैंड में है, इससे पहले यूनाइटेड किंगडम में होते थे। तो फ्रेंड्स रेनबो का मतलब क्या होता है? रेनबो पार्लियामेंट, रेनबो एमपीज। तो फ्रेंड्स जो एलजीबीटी कम्युनिटी होती है, एलजीबीटीक्यू, ये जो कम्युनिटी होती है इन्हें रेनबो कम्युनिटी बोलते हैं। यानी एलजीबीटी एलजीबीटीक्यू मतलब lesbian, gay, bisexual, transgender and queer. तो इनको बोलते हैं एलजीबीटी यानी रेनबो कम्युनिटी। तो ये टर्म भी आप याद रखना। यह है इनका flag, rainbow flag, transgender community का फ्लैग है ये। पूर्वोत्तर भारत के पहले खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो ये किया गया है शिलोंग में। शिलोंग जो है ये मेघालय की कैपिटल है और इसको स्कॉटलैंड ऑफ द ईस्ट बोला जाता है। ये क्वेश्चन भी कई बार बन चुका है।
किस बांध पर दुनिया की सबसे बड़ी फ्लोटिंग 600 मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजना का निर्माण किया जाना है? तो ये किया जाना है ओमकारेश्वर डैम पर। और फ्रेंड जो ये चारों डैम है, Bargi dam, Indira Sagar dam, Omkareshwar dam, Sardar Sarovar dam, ये चारों डैम नर्मदा रिवर पर हैं, तो ये भी आप याद रखना। देखिए नर्मदा नदी के बारे में जान लेते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो नर्मदा नदी जो है ये मध्य प्रदेश के अमरकंटक प्लेटू से निकलती है। साथ ही friends Tapti river, Mahi river और नर्मदा रिवर, ये तीन ऐसी पेनिनसुलर रिवर हैं जो कि ईस्ट से वेस्ट की ओर फ्लो करती हैं। साथ ही friends Damodar river, Tapti river और नर्मदा रिवर ये जो है रिफ्ट वैली बनाती हैं। तो ये जो आप में से जिन बच्चों, जो बच्चे दो तीन साल से अगर एग्जाम दे रहे हों तो उन्होंने देखा होगा कि कई एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चार नदी आपको दी जाती है और उनमें पूछा जाता है कि इनमें से कौन सी नदी रिफ्ट वैली बनाती है, और एक ऑप्शन उसमें रहता है नर्मदा, तो याद रखना नर्मदा बनाती है। साथ ही एक क्वेश्चन और आता है कि चार ऑप्शन दिए रहते हैं, उनमें एक नर्मदा नदी भी होती है और पूछा जाता है कि कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है। तो ये नर्मदा नदी जो है डेल्टा नहीं बनाती है क्योंकि ये वेस्ट की ओर बहती है। वेस्ट की ओर जो नदियां बहती हैं वो एस्चुरीज बनाती हैं, तो इसलिए याद रखना कि नर्मदा जो है डेल्टा नहीं बनाती है। यह आपके ज्योग्राफी में क्वेश्चन पूछा जाता है। अभिषेक यादव को किस महासंघ के पहले उप महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के महा, उप महासचिव के रूप में। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि सॉफ्टबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया की पहली महिला प्रेसिडेंट बनी है नीतल नारंग। और संजय कपूर ये ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के प्रेसिडेंट बने हैं। साथ ही भरत सिंह चौहान ये सेक्रेटरी पोस्ट पर चुने गए हैं। भारत का पहला इंडोर स्की पार्क किस स्थान पर बनेगा? तो ये बनेगा कुफरी। कुफरी कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में। तो फ्रेंड्स ये होता है स्की स्पोर्ट्स, ठीक है। और ये जो, जो ये अपने लेग्स में बांध कर रखते हैं ये होती है स्की, इनको बोलते हैं स्की। पूर्वोत्तर भारत के पहले खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो ये किया गया है कारगिल। तो देखिए ये भी देख लीजिए आप, जो 2000 इससे पहले यहाँ पर एक देख लेते हैं, तो कारगिल में किया गया है, कारगिल डिस्ट्रिक्ट में। और अगर स्पेसिफिकली बात करें तो ये है चिकतन जो जगह है यहाँ पर, यहाँ पर किया गया है। और ये भी याद रखना कि 2021 के जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स हैं ये हरियाणा के पंचकुला में होंगे। साथ ही फ्रेंड जो 2020 के खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुए हैं ये आसाम के गुवाहाटी में हुए हैं। और पहले खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2020 में उड़ीसा के भुवनेश्वर शहर में हुए हैं। और ये भी याद रखना कि गटका, कलरीपयट्टू, थांगता और मालाखंबा इन चारों स्पोर्ट्स को खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में इंक्लूड किया गया है।
साथ ही friends, Khelo India Zanskar winter sports and youth festival games ये भी 15 जनवरी से अब शुरू होने वाले हैं। 2023 में कौन सा देश विश्व का पहला लकड़ी का उपग्रह लॉन्च करेगा? तो ये करेगा जापान। हालांकि ये अभी काफ़ी शुरुआती स्टेज पर है अपने, इस बारे में भी कुछ कह नहीं, कहा नहीं जा सकता, लेकिन इस तरह की न्यूज़ निकल कर आ रही है कि जापान जो है वर्ल्ड का फर्स्ट वुडन सैटेलाइट लॉन्च करेगा 2023 में। साथ ही अगर जापान से जुड़े Current Affairs की बात करें तो स्किल्ड वर्कर्स के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने और जापान ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। साथ ही फ्रेंड्स, इंडिया जापान संवाद कॉन्फ्रेंस भी हाल ही में हुई है, तो याद रखना संवाद कॉन्फ्रेंस ये इंडिया और जापान से संबंधित है। और यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बुद्धिस्ट लाइब्रेरी बनाने का प्रस्ताव भी रखा है। तो यहाँ से इस तरह के क्वेश्चन ही बन जाते हैं कि किस संवाद के दौरान या किस कॉन्फ्रेंस के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुद्धिस्ट लाइब्रेरी बनाने का प्रस्ताव रखा है, तो आंसर होगा संवाद कॉन्फ्रेंस। साथ ही फ्रेंड्स, इंडिया और जापान ने स्टील इंडस्ट्रीज में सहयोग के लिए भी एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। निम्नलिखित में से कौन एक लघु वित्त बैंक में परिवर्तित होने वाला देश का पहला शहरी सहकारी बैंक बन गया है? यानी कौन सा पहला अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है ऐसा जो कि स्मॉल फाइनेंस बैंक अब बनने जा रहा है? तो ये बनने जा रहा है Uttar Pradesh based Shivalik mercantile cooperative bank, और अप्रैल 2021 से ये अपना कार्य शुरू करेगा as a small finance bank. युद्ध अनार्थों का विश्व दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 6 जनवरी को। Translational health science and technology institute, जहां डॉक्टर हर्षवर्धन ने हाल ही में CEPI प्रयोगशाला का उद्घाटन किया, किस शहर में स्थित है? CEPI का मतलब है friends coalition for epidemic preparedness innovations. तो ये लेबोरेटरी स्थित है फरीदाबाद में। और याद रखना डॉक्टर हर्षवर्धन के पास तीन मिनिस्ट्रीज हैं, ministry of science and technology, ministry of health and family welfare and ministry of earth sciences. Doctor Harshvardhan ji ने को हाल ही में जो गावी है, जो वैक्सीन अलायंस है, इसका भी बोर्ड मेंबर इनको नियुक्त किया गया है। साथ ही फ्रेंड्स डॉक्टर हर्षवर्धन ने हाल ही में डेट, ओशन डेटा मैनेजमेंट के लिए डिजिटल ओशन इस डिजिटल प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। साथ ही इन्होंने हाल ही में इंडिया की फर्स्ट न्यूमोकोकल वैक्सीन जो कि न्यूमोनिया के लिए है, इसको भी लॉन्च किया है और इसका नाम है न्यूमोसिल। साथ ही डॉक्टर हर्षवर्धन ने हाल ही में एक रिपोर्ट भी जारी की है, action agenda for an Atmanirbhar Bharat, जिसको बनाया है TIFAC ने। ये हमने अपने प्रीवियस सेशन में डिस्कस भी किया है।
भारत सरकार ने कोलकाता पश्चिम बंगाल में अंतर्देशीय जल परिवहन बुनियादी ढांचे में सुधार के लिए किस बैंक के साथ 105 मिलियन अमेरिकी डॉलर की योजना शुरू की है? तो ये की है वर्ल्ड बैंक के साथ। इनके हेडक्वार्टर्स भी देख लेते हैं। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर्स है वॉशिंगटन डीसी में। न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसे ब्रिक्स बैंक भी कहते हैं, इसका हेडक्वार्टर्स है शंघाई में। एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर्स है Manila in Philippines. Asian infrastructure investment bank, इसका हेडक्वार्टर्स है बीजिंग में। तो देखिए वर्ल्ड बैंक से जुड़े हाल ही के लोन देख लेते हैं जो इंडिया को इसने अप्रूव किए हैं। तो फ्रेंड्स स्टेट जो सेफ हाईवेज और ग्रीन हाईवेज बनाने के लिए इसने 500 मिलियन यूएस डॉलर इंडिया को प्रोवाइड कराए हैं। साथ ही फ्रेंड्स कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड भी इसने 400 मिलियन यूएस डॉलर भारत को अप्रूव किए हैं। और इसने फ्रेंड्स कोविड नाइन्टीन से एक और 400, ये तो यही वाला हो गया, पहले वाला हो गया। साथ ही फ्रेंड्स इसने भारत में जो डैम्स हैं उनकी सेफ्टी के लिए 250 मिलियन यूएस डॉलर का लोन भी अप्रूव किया है। साथ ही वर्ल्ड बैंक ने हाल ही में मेघालय में जो कनेक्टिविटी है इसको इम्प्रूव करने के लिए 120 मिलियन यूएस डॉलर का लोन भी अप्रूव किया है। साथ ही फ्रेंड्स वर्ल्ड बैंक और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो एमएसएमई है तो इसके रिलेटेड भी एक 750 मिलियन यूएस डॉलर का लोन अप्रूव किया है। शौर्य वेतन खाते के लिए किस बैंक ने भारतीय सेना के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं बंधन बैंक ने। बंधन बैंक की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर्स कोलकाता में है और इसके जो नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है ये हैं डॉक्टर अनूप कुमार सिन्हा और इसके जो मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ हैं ये हैं मिस्टर चंद्रशेखर घोष। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक में कोच्चि मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया। इस पाइपलाइन की लंबाई कितनी है? तो इस पाइपलाइन की लंबाई है 450 किलोमीटर्स और इसको बनाया है गेल ने। तो क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो 450 किलोमीटर लॉन्ग कोच्चि मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया, इसको किसने बनाया है? तो इसको बनाया है गेल ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुनिया की पहली डबल स्टैक कंटेनर ट्रेन को किन दो जंक्शंस के बीच हरी झंडी दिखाई? तो ये दिखाई है फ्रेंड्स हरियाणा के न्यू अतेली से और राजस्थान के न्यू किशनगंज तक। तो ये दोनों क्वेश्चंस एक जैसे हैं इसलिए मैंने इनको एक साथ रख दिया। तो फ्रेंड्स इन्होंने साथ ही में 306 किलोमीटर लंबी रेवारी मदार सेक्शन जो कि वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का एक हिस्सा है, इसको भी लॉन्च किया है। तो एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है। फ्रेंड्स याद रखना कि जो डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर कॉरपोरेशन है ये भारत में दो डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर बना रही है, एक तो वेस्टर्न और एक ईस्टर्न। जो ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है ये पंजाब से लेकर और वेस्ट बंगाल तक जाएगा और जो वेस्टर्न कॉरिडोर है ये उत्तर प्रदेश से और महाराष्ट्र तक जाएगा। तो ये दोनों पॉइंट भी आप याद रखना।
और साथ में आप सभी Current Affairs funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.